काम करने में सरकार बिल्कुल फेल हो गई।
महंगाई है कि वो डायन की तरह हर रोज बढ़ती जा रही।
स्टैगफ्लेशन, स्टैग्नेशन और इन्फ्लेशन, यानी कि अर्थव्यवस्था का सबसे बुरा दौर, सुस्ती और महंगाई। ये तीन शब्द, तीन टर्म ऐसे हैं जिनके बुनियाद पर सरकारों की कार्यशैली के देश को आगे ले जाने का काम कैसे किया जा रहा है, लोगों के लिए मुश्किलें आसान करने का काम सरकार कैसे कर रही है और लोगों के, के सामने कितनी मुश्किलें हैं या फिर लोग आसानी से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। ये तीन टर्म बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। मगर कल जो आंकड़ा सामने आया उस आंकड़े के लिहाज से खुदरा महंगाई की अगर बात करें या फिर थोक की अगर बात करें तो निराशाजनक आंकड़ा रहा। और ऐसे में कहीं ना कहीं देश के अंदर इस बात को लेकर के सरकार के ऊपर भी सवाल उठने शुरू हुए, खासतौर पर विपक्षी पार्टियां, खासतौर पर कांग्रेस पार्टी ने सरकार को बुरी तरीके से घेराबंदी करने की कोशिश की है। मगर मौजूदा स्थिति जो है, चाहे वो खुदरा महंगाई हो, चाहे वो थोक महंगाई हो या फिर महंगाई हो या फिर विकास दर हो, इन तमाम चीजों को लेकर के देश कहां पर जा रहा है और अर्थशास्त्री क्या कह रहे हैं, सरकार इसके जवाब में क्या तर्क दे रही है, विपक्ष इस पर हंगामा कैसे कर रहा है, इन तमाम चीजों के बीच में आगे आने वाले वक्त में किस किस्म का दौर देखने को मिलेगा, खासतौर पर अर्थव्यवस्था और महंगाई के मद्देनजर, इन इन्हीं तमाम चीजों पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ में कई सारे खास मेहमान होंगे, मगर आइए जो आंकड़ा पेश किया गया है उसके लिहाज से तस्वीर को समझते हैं। दिसंबर में खुदरा महंगाई दर के आंकड़े जब सामने आए तो माथे पर शिकन की लकीरें छोड़ गए। सिर्फ एक महीने के अंदर करीब दो फीसद के उछाल ने साढ़े पांच सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। आम जरूरतों की चीजें महंगी हो गईं, जिसकी पुष्टि आंकड़े भी कर रहे हैं। आंकड़ों के लिहाज से देखें तो नवंबर में खुदरा महंगाई दर पांच दशमलव पांच चार फीसदी रहा, जो दिसंबर में बढ़कर सात दशमलव तीन पांच फीसदी हो गई। सब्जियों, खासकर प्याज की कीमत में उछाल आने की वजह से महंगाई दर पर असर पड़ा। अब समझिए कि महंगाई की इस दर से आपकी जेब पर कितना असर पड़ेगा। नवंबर में सब्जी की कीमत में महंगाई दर छत्तीस फीसदी थी, दिसंबर में यह आंकड़ा साठ दशमलव पांच फीसदी पर पहुंच गया।
सब्जियाँ हर घर में बनती हैं, यानी इसका असर हर घर पर नजर आता है। एक आदमी जो नवंबर में सब्जी खरीदने पर दो हजार रुपए खर्च करता था, इतनी ही सब्जी के लिए उसे दिसंबर में तीन हजार तीन सौ बीस रुपए खर्च करने पड़ रहे हैं। ये आंकड़े हैरान करने वाले हैं और महंगाई मापने का हर आधार सरकार को परेशान करने वाला है। पिछले छह महीनों में खुदरा महंगाई दर कहां से कहां पहुंची, ये भी समझिए। जुलाई में महंगाई दर तीन दशमलव पंद्रह फीसदी थी, अगस्त में बढ़कर तीन दशमलव दो आठ फीसदी पहुंच गई। सितंबर में तीन दशमलव नौ नौ फीसदी और अक्टूबर में यह आंकड़ा चार दशमलव छह तीन फीसदी तक पहुंचा। नवंबर में पांच दशमलव पांच चार फीसदी रहने वाली महंगाई दर दिसंबर में सात दशमलव तीन पांच फीसदी के आंकड़े तक पहुंची। महंगाई दर के इन आंकड़ों के सामने आने के साथ ही विपक्ष ने महंगाई के मुद्दे पर सरकार को घेरना शुरू कर दिया। महंगाई के मोर्चे पर अब सरकार पर निशाना साधने की जिम्मेदारी कांग्रेस की तरफ से Randeep Surjewala ने उठाई। पीएम मोदी से महंगाई पर रोक के लिए अगले 30 दिनों का रोड मैप मांगा।
वो आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी जो 2013-14 में कहते थे अब की बार महंगाई पर वार, वो चुप बैठे हैं और महंगाई है कि वो डायन की तरह हर रोज बढ़ती जा रही है। मोदी जी, आप केवल मौन व्रत रखकर, आप केवल चुप रहकर, आप केवल चुप्पी साध कर और इस देश की जनता को महंगाई की आग में झोंक कर, बेरोजगारी की आग में झोंक कर, केवल विभाजन की आड़ में आप अपनी जिम्मेवारी से हट नहीं सकते। इसलिए हमारी ये मांग है कि प्रधानमंत्री सामने आए, देश के वक्तव्य दें और अगले 30 दिन का महंगाई कम करने का रोड मैप देश को बताएं।
Randeep Surjewala ने महंगाई के मुद्दे पर सरकार को घेरा तो rahul Gandhi को युवाओं की चिंता सताने लगी। युवाओं के लिए नौकरी के बहाने rahul Gandhi ने सरकार को आड़े हाथों लिया।
जो इकोनॉमिक सिचुएशन है और जो बेरोजगारी की सिचुएशन है, उससे देश में युवाओं में गुस्सा है, डर है, क्योंकि उनको अपना भविष्य नहीं दिखाई दे रहा है। सरकार का काम देश को विजन देने का होता है, रास्ता दिखाने का होता है। इस काम करने में सरकार बिल्कुल फेल हो गई है।
कांग्रेस के आरोपों के जवाब में BJP ने भी मोर्चा खोल दिया। कांग्रेस के सवालों पर BJP ने 2014 का वो दौर और उस दौर में महंगाई का हाल भी याद दिलाया। साथ ही महंगाई पर अपना गणित और अपने आंकड़े पेश किए।
जहां तक महंगाई और जहां तक Economy का विषय है, आप सबने देखा होगा 2014 से पहले की एक स्थिति जहां महंगाई डबल डिजिट में, Inflation rate डबल डिजिट में पहुंची हुई थी और ग्रोथ रेट जीडीपी जो है वो इस प्रकार से नीचे आई थी कि ये जो रेड कॉरिडोर था between the GDP and the inflation, it was a huge red corridor giving out great amount of discrepancy to the people of the country. Inflation bearing a few food items, आप प्याज इत्यादि देख रहे होंगे, ये, ये फूड आइटम्स के रूप में आपने देखिए, आप इनको समूचा इन्फ्लेशन के प्लेट में मत लाइए। अगर अभी के इन्फ्लेशन में देखा जाएगा तो जो हमने प्रॉमिस किया था हम उसे कंटेन करके रख रहे हैं। We are containing the inflation rate successfully.
पिछले एक महीने के अंदर खुदरा महंगाई में करीब डेढ़ गुने की उछाल के बाद अब विपक्ष के निशाने पर सरकार है, जबकि सरकार साल 2014 की महंगाई की बात करके इसे झुटला रही है। इन सब के बीच सामने आए आंकड़ों ने भारी मात्रा में बेरोजगारी और नौकरियों की कटौती की बात भी कही। अब सवाल यह है कि बेलगाम महंगाई को रोकने के लिए सरकार किस नए पैतरे को आजमाती है। Bureau report, R nine TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand. अब साहब स्थिति यह है कि आमदनी तो बढ़ी नहीं, मगर खर्चा और महंगाई डायन पहले से ही लगातार डसने के लिए तैयार बैठी हुई है। आइए आर नाइन टीवी के वो महत्वपूर्ण सवाल आपके सामने रखते हैं जिसके इर्द गिर्द हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। आज बढ़ती महंगाई पर लगाम कब लगेगी, हम ये सवाल उठा रहे हैं जो कि सभी लोगों का सवाल है। महंगाई पर रोक के लिए सरकार का प्लान क्या है, आगे आने वाले दिनों के लिए रोड मैप क्या है, 2014 के आंकड़ों से मौजूदा हालात को जोड़ना कितना सही है, या फिर यूं कहा जाए कि क्या विपक्ष अब महंगाई के मुद्दे पर राजनीति करेगा, विपक्ष को एक हथियार मिला है। बढ़ती महंगाई पर लगाम कब लगेगी सरकार से, ये सवाल जो कि हर कोई पूछ रहा है। हमारे साथ कई सारे खास मेहमान इस वक्त जुड़ चुके हैं, चर्चा की शुरुआत करते हैं, उनका तारुफ आपके सामने कराते हैं। मगर जिस तरीके से खुदरा महंगाई दर जो सामने आया है सात दशमलव पांच फीसदी, साढ़े सात फीसदी के हिसाब से खुदरा महंगाई दर का, का जो आंकड़ा सामने आया है वो आंकड़ा न सिर्फ चौंकाने वाला है बल्कि लोगों के लिए चिंता का एक बड़ा कारण है। और ऐसे में लोग पहले से जो जूझ रहे थे, अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि उम्मीद इस बात की जताई जा रही थी कि साहब आगे आने वाले वक्त में शायद कुछ आसानी हो, शायद कुछ बेहतरी देखने को मिले, मगर निराशा ही हाथ लगी है। इसी के साथ साथ में जो थोक दर जो सामने आया है, जो उसकी महंगाई जो सामने आई है, वो भी कहीं ना कहीं जिस तरीके से सामने आई है वो माथे पर बल लाने वाली है। और ऐसे में हमारे खास मेहमान जो जुड़े हैं उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर इन तमाम चीजों के बीच में हिंदुस्तान के लोग, हमारे देश के लोग या देशवासी जो उम्मीद कर रहे हैं वो उम्मीदें पूरी कब होंगी।
भारतीय जनता पार्टी के नेता और प्रवक्ता के तौर पर हमारे साथ में इस वक्त जुड़ चुके हैं अनिरुद्ध सिंह जी। बहुत स्वागत है सर आपका। सवाल बहुत सारे आज आपसे होने हैं और उम्मीदें भी बहुत सारी हैं कि शायद आगे कुछ बेहतरी के लिए आप बताएँगे। मनोज तिवारी जी, कांग्रेस पार्टी के नेता, जो कि आज एक बड़ा हथियार कांग्रेस पार्टी को मिला है सरकार के ऊपर में एक बार फिर से प्रहार करने का। और इस वक्त हमारे साथ में मनीष गुप्ता जी हैं, अर्थशास्त्री के तौर पर, जो तमाम चीजों पर जिनकी पुख्ता निगाह रही है लंबे समय से। अनिल मिश्रा जी हमारे साथ में जुड़ चुके हैं, जो कि वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर हैं। हमारे साथ कुछ और दूसरे खास मेहमान जुड़ेंगे, जैसे जैसे जुड़ेंगे उनका तारुफ आपसे कराएँगे। मगर मेरा पहला सवाल अनिरुद्ध सिंह जी, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, बड़ा जोर शोर से नारा चला था और लोगों ने भरोसा किया था, भरोसे का सिला ये सर।
देखिए, अगर हम 2004 से सिलसिला शुरू करते हैं तो 2004 में जब यूपीए वन की सरकार आती, 2009 में यूपीए टू की सरकार आती, 2014 में जब हमको सरकार टेक ओवर किया, हैंडओवर किया जाता है, उस टाइम पर अगर इन्फ्लेशन रेट देख लीजिए, जीडीपी देख लीजिए या कंज्यूमर इंडेक्स जो भी आपको देखना उस टाइम का देखिए, उसके बाद 2014, 2015, 2016, 2017 कॉन्टिन्यूअस हम लोग महंगाई को, इन्फ्लेशन रेट हमारा 12% एक टाइम पे हुआ करता था, 12%, 10%, वो हम लोगों ने 3%, 4% तक लेके आए।
जी।
जीडीपी हम लोगों ने बढ़ाई, जो जीडीपी मैं उस पर आता हूं।
मैं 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 सारे आंकड़े आज लेकर के आया हूं सर, सारे आंकड़े मैं लेकर के आया हूं।
बिल्कुल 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 जब्बार जी, आंकड़ों पे ही बहस करिए, डेटा जी
और मैं सिर्फ दो चीजें आपको बता दूं कि आ, सरकारी जो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के हिसाब से सरकारी दर तेईस रुपए था 2014 के, आ, के वक्त में, जो कि अब साठ रुपए के आसपास है सरकारी दर।
बिल्कुल।
दूध अड़तीस रुपए था, पचपन रुपए में बिक रहा है। तो ये एक, एक छोटी सी झलक है।
नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल आंकड़ों पे, आंकड़ों पे बिल्कुल।
हम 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 इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। आ, मगर मेरा सवाल यह कि इन तमाम चीजों के बीच में उम्मीद देशवासी कैसे लगाएं?
बिल्कुल बिल्कुल उम्मीद। देखिए, दो दो क्वार्टर से हम पूरे पांच साल का एनालिसिस नहीं कर सकते हैं कि दो क्वार्टर के इधर से हम 2024 तक का एनालिसिस कर लेंगे, लेकिन हाँ देखना पड़ेगा। मार्च का महीना, अप्रैल, अप्रैल मई जून जुलाई का उधर महीना था, उसमें सदर्न रीजन हो या वेस्टर्न रीजन, उसमें काफी ज्यादा सूखा ड्रॉट वगैरह पड़ा।
ठीक है, ठीक है,
उसके बाद जुलाई अगस्त सितंबर का महीना आता है, काफी नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट हो या नॉर्थ में है या ईस्ट में है, बारिश बहुत ज्यादा हुई, बाढ़ बहुत ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं ये चीजें कोलैप्स होती नहीं, बिल्कुल ये वजह, क्योंकि सीजनल देखिए ये खुदरा जो रिटेल कंजम्पशन होता है, बिल्कुल।
ठीक है, ठीक है, ये ये वजह हो सकती है, ये वजह हो सकती है और इन वजहों की बुनियाद पर कहीं ना कहीं ये स्थिति भी बनती है और ये सभी सरकारों के साथ में होती है ये वजह। मगर सवाल यह है कि इन्हीं तमाम वजहों को पहले से देख करके, समझ करके उनके लिए तैयारियों पर ही तो सवाल उठता है सर कि सरकार की जिम्मेदारी आखिर किस बात को लेकर के होती है।
देखिए नहीं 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 जिम्मेदारी देखिए मैं कह रहा हूं जिम्मेदारी सरकार की होती है, हर चीज की जिम्मेदारी सरकार की होती है।
ठीक है,
एक होता है रिटेल कंजम्पशन, रिटेल का जितना भी आता है, जितना खुदरा जितना भी खाद्य पदार्थ का होता है वो सीजनल होते हैं।
ठीक है,
भाई कि अगर मान ले कहीं पे प्याज का होता है, कहीं डंप होता है, डंप किस स्टेट में होता है, महाराष्ट्र में, और मध्य प्रदेश किसकी सरकार है, कांग्रेस की गवर्नमेंट है, वहां पे डंपिंग होती है। अगर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट रेड करने जाता तो वहां लोकल पुलिस सपोर्ट नहीं करता, ठीक है सारा जी
ठीक है, ठीक है, सारी चीजें, इसलिए मैं कहता हूं, मैं कहता हूं कि सारी चीजें डेवलपमेंट, विकास और जो फैसिलिटीज है वो सारी चीजें एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं।
बिल्कुल। और बाकी अगर नहीं, और अगर आर्थिक रूप से अगर है तो सबसे मजबूत हम कई, कई नहीं, नहीं कई सुधार हमने किए, कई कई सुधार इस सरकार ने किया जी।
उन तमाम चीजों पर हम चर्चा करेंगे। ठीक है, ठीक, ठीक है, ठीक है, हम उन पर विस्तार से बात करेंगे। मैं सभी खास मेहमानों की तरफ एक तरफ एक बार चला जाऊं, सबसे उनके कमेंट ले लूं। और ऐसे में मनोज तिवारी जी, ये जो महंगाई है, आप लोग सड़कों पर उतर करके या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके rahul Gandhi से लेकर के प्रियंका गांधी, आप आपके पार्टी के कार्यकर्ता तक इस पर हंगामा करते हैं, मगर इस महंगाई को लेकर के अब क्या जो पहले से राजनीतिक घमासान चल रहा है इसमें वन टू वन अब ज्यादा स्थिति देखने को मिलेगी?
देखिए जब्बार भाई, बहुत हुई महंगाई की मार, अब भगाओ मोदी सरकार। मैं आपको एक बात बताता हूं, जहां तक सवाल कांग्रेस का है, कांग्रेस में प्रियंका जी, rahul Gandhi या तमाम जितने भी कांग्रेस के नेता हैं, जो इकोनॉमिस्ट हैं, पी चिदम्बरम साहब या जितने भी कांग्रेस के बड़े नेता हैं, उन सबका बयान शुरू से ही आ रहा है कि महंगाई पे इस सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। अभी वर्तमान का जो डाटा आया है वो उपभोक्ता सूचकांक के आधार पर, जो कंज्यूमर फोरम इंडेक्स है, उसके आधार पर ये जो आया हो कि 7.3 प्रतिशत जो है खुदरा व्यापार, खुदरा जो है उसमें इन्फ्लेशन हुआ है, रिटेल में, रिटेल प्राइस में इन्फ्लेशन हुआ है।
जी, जी।
तो इस इन्फ्लेशन का कारण हमको पता था, पहले से भी हम इस बात पर बार-बार ये कह रहे थे और अपनी चिंता जाहिर कर रहे थे कि इस सरकार को अन्य चीज़ों, जो बुनियादी चीज़ें हैं जैसे महंगाई है या आम कंज्यूमर्स की चीज़ें हैं, वो लगातार जो बढ़ रही है उस पर उसका कोई नियंत्रण नहीं है। और नियंत्रण नहीं होने का कारण है सरकार को देश की अर्थव्यवस्था समझ के बाहर है। बार बार इस चीज़ को कहा जा रहा था, इसके पहले भी पिछले जैसे हमारे साथी ने कहा, उनको मैं एक चीज़ बताता हूं कि जो अभी वर्तमान डाटा है, सब्जियों के ऊपर 60.5 प्रतिशत की बढ़ोतरी है और पल्स के ऊपर 15.44 प्रतिशत की बढ़ोतरी है, मीट के ऊपर 9.57 है, जो साधारण जो दिन प्रति मैं आपको बता रहा हूं,
नहीं नहीं, मगर मगर ये कह देना कि सरकार के में बैठे हुए मंत्रियों की समझ से बाहर है देश की अर्थव्यवस्था कैसे चलाई जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक वक्त था डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार थी, वो बोलते थे कि साहब जादू की छड़ी नहीं घुमाया और सब कुछ ठीक हो गया। तो क्या ये कह देना कि साहब सरकार समझ ही नहीं पा रही है देश की अर्थव्यवस्था, सरकार समझ ही नहीं पा रही कि कैसे कंट्रोल करना है महंगाई पर, ये क्या उचित है या इसके कुछ और कारण है?
देखिए जब, जब्बार भाई, मैं उस पर जब्बार भाई, जब्बार भाई मैं, मैं एक मिनट आपका समय लूंगा। देखिए, ये परिस्थितियां जो उत्पन्न हुई हैं उसके सबसे बड़े कारण क्या है कि सरकार में अभी आज की तारीख में बाजार की जो स्थिति है, एक्सचेंज बिल्कुल समापन के कगार पर, एक्सचेंज बिल्कुल नहीं है। दूसरी बात है आयात बढ़ा है, निर्यात बिल्कुल नगण्य है।
ठीक है, ठीक है,
तो इन परिस्थितियों में आपके पास पैसा तो है नहीं। अगर अब पैसा नहीं होगा, और सबसे बड़ी बात यह है कि बैंकों की वित्तीय अवस्थाएं बहुत खराब हैं, आपके पास कोई ऐसी व्यवस्था नहीं जिससे लोगों को आप मदद कर सके।
ठीक है, हम हम इस पर ठीक है,
और जो किसान बुरे हालात में हैं, जिससे हमारा चूंकि कृषि आधारित ये देश है, तो
ठीक है, हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे, वजह भी जानेंगे। हमारे साथ में इकोनॉमिस्ट भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार भी हैं, दूसरे और खास मेहमान जुड़ेंगे।
जी बिल्कुल।
मगर अब ऐसे में मनीष गुप्ता जी, आप आपके अनुभव के हिसाब से कितना निराशाजनक है ये सात से ऊपर चला जाना खुदरा महंगाई दर?
सात प्रतिशत से।
देखिए, निश्चित रूप से निराशा का द्योतक है। जिस हिसाब से जीडीपी घटा है और लगातार हर आर्थिक मुद्दे पर मोदी सरकार चोट खा रही है, तो संभवतः जब तक कोई बड़े करेक्टिव एक्शन नहीं लिए जाएँगे, इसी तरीके के निराशा का माहौल बना रहेगा लगातार।
नहीं, तो क्या वो एक्शन कुछ दिख रहे हैं आपको कि सरकार ने कुछ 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 ऐसे प्लानिंग की है जिनको आगे आने वाले वक्त में देखा जा सकता है, या कोई कदम उठाने की तैयारी भी नहीं है?
देखिए, अब पहला नहीं, अभी नहीं, अभी तक ऐसा कोई बड़ा करेक्टिव एक्शन दिखने में नजर आया नहीं है। देखिए, सरकार की अभी तक जीएसटी से वसूली पर ही निगाह रही है और वो होनी भी चाहिए, अगर टैक्स होगा तो विकास के काम होंगे। दरअसल स्थिति ये रही है कि हमारे देश में लगातार बिना टैक्स के माल को खरीदने बेचने की आदत रहती आई है। हर छोटा व्यापारी नकली फॉर्म के सहारे इधर से उधर से, मैं आता हूं तो आता हूं, हाँ, तो अब जैसे जैसे जीएसटी के द्वारा सामान का लेन देन हो रहा है, परचेज सेल हो रही है और बिना जीएसटी के माल नहीं बेचा जा पा रहा, तो जिसका बाजार पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है।
मगर टैक्सेशन के मामले में तो इस सरकार ने कई सारे कदम उठाए जिसका क्रेडिट भी ले रही है सरकार। ठीक है,
ये एक रीजन है। जैसे इनकम टैक्स में एक बड़ा डेवलपमेंट होना चाहिए, कोई बड़ी छूट मिले, लोन मिले, ऐसे बड़े एक्शन अभी नहीं आए सरकार की तरफ से।
ठीक है, ठीक है, कदमों के ऊपर, ठीक है सर, कदमों के ऊपर हम चर्चा करेंगे। आ, मैं रुख करूंगा अनिल मिश्रा जी। अनिल मिश्रा जी, लंबे समय से आप, चाहे वो यूपीए की सरकार रही हो या उससे पहले स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार रही है, उससे पहले नब्बे के दशक में, या फिर आपने कई दहाइयों का, कई दशकों का की सूरत हाल आपने देखी है सरकारों के कामकाज करने के तौर तरीके को, महंगाई पर कंट्रोल करना या फिर विकास को लेकर के। ये जो 2014 के बाद में एक तरफ कांग्रेस विपक्ष ये कह रही है कि साहब इस सरकार को समझ ही नहीं है, इसलिए सारी चीजें लगातार हो रही है, क्या समझ नहीं है या सरकार कोशिश कर रही है, इत्तेफाक से कामयाबी नहीं मिल रही है, या सरकार की प्राथमिकता में फिलहाल ये चीजें नहीं है?
नहीं, देखिए, क्वेश्चन आपके कई हैं, इन्हीं सब में आंसर भी है। ये कहना कि सरकार को समझ नहीं है या सरकार का प्रयास नहीं हो रहा है तो ये शायद गलत होगा।
जी
सरकार अपनी तरफ से पूरी ताकत लगा रही है, लेकिन हाँ, रिजल्ट चूंकि सही नहीं मिल रहा है, रिजल्ट निगेटिव मिल रहा है, तो इसलिए निश्चित रूप से सरकार की ही ये फेल्योर माना जाएगा। हम आपको बहुत छोटे में समझाते हैं कि ये सच है कि ज्यों ज्यों समय बढ़ेगा और ज्यों ज्यों विकास बढ़ता है तो वह महंगाई बढ़ती है, उसका एक रेशियो है। लेकिन ये जो आरोप लग रहे हैं, आज जो एक सबसे बड़ी समस्या खड़ी हुई है महंगाई, इसका जो रेशियो महंगाई इस कदर बढ़ रही है कि विकास उससे बहुत पीछे छूट जा रहा है। आज समस्या इसका कारण है। इसके मूल में अगर आप जाएं तो देश चलता है दो तीन चीजों से। एक होता है मैन्युफैक्चरिंग, जो हमारा परसेंटेज होता है उस पर, दूसरा होता है कृषि पे, भारत एक कृषि प्रधान देश है, तीसरा होता है कंस्ट्रक्शन ग्रोथ कितनी परसेंट जा रही है।
जी।
वो अगर आप इस वक्त तीनों देख लें तो कृषि जो हमारा लगभग 75 परसेंट कंट्री को संभालता है, चाहे वो जीडीपी हो या प्रैक्टिकल वे में आप किसी को देख लें, आम आदमी उससे प्रभावित होता है, वो 1.9 या 8 परसेंट पर इस वक्त पिछले डेढ़ दो सालों से जाके गिरा हुआ है। तो आपकी आधी से ज्यादा अर्थव्यवस्था की ताकत तो यही धराशायी हो जाती है जब भारत की कृषि व्यवस्था की विकास दर इतने नीचे चली जाती है। उसका दूसरा सबसे बड़ा फैक्टर होता है मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग का अगर आज आप देखें पिछले साल भर से वो लगा दो साल से लगातार नीचे गिरता चला जा रहा है और आज आके वो दो परसेंट पे चला गया है। जब ये चीजें नहीं होंगी तो इसके जड़ में जाना पड़ेगा, ये जड़ है कहां, ये प्रॉब्लम आ कहां से रही है। दूसरी तरफ जो सरकार खुद मान रही है और रिपोर्ट दे रही है, उसके लिए प्रयास भी कर रही है, लेकिन वो प्रयास सही रास्ते में, सही डायरेक्शन नहीं है। उसका रिजल्ट इसलिए, इसलिए आप कह सकते हैं कि आप ये देखें जो डिमांड होती है, डिमांड पर and supply, demand and supply, इसी पर पूरी अर्थव्यवस्था चलती है। और डिमांड लगातार तीन साल से आप देखिए डे टू डे गिरती चली जा रही है। डिमांड जो देश की होती है किसी भी चीज की किसी भी फील्ड में, अगर वो गिरती चली जा रही है तो निश्चित है आपका अर्थव्यवस्था पूरी की पुत्र पूरी तरह फ्लॉप होगा और गिरेगा। जो डिमांड न होने का कारण होता है कि आपके पॉकेट में मनी ना होना। इसके और पीछे अगर आप चले जाइए तो सबसे बड़ा इसके फैक्टर होता है रोजगार। रोजगार, अगर लोगों के पास रोजगार है, अगर वो रोज दिन भर में चार पैसे कमाता है तो निश्चित है उसमें से दो पैसे या तीन पैसे खर्च करेगा, तभी मार्केट चलता है। लेकिन अगर रोजगार ही खत्म हो गया, चार पैसे कौन कहे, जीरो उसकी कमाई नहीं, उसके पास कोई रोजगार नहीं है, तो जब रोजगार नहीं होगा तो निश्चित है कि मार्केट की स्थिति अच्छी नहीं होगी। तो मुझे लगता है कि सरकार को कहीं ना कहीं सबसे पहला, जो कि प्रधानमंत्री जी हमारे बड़े गर्व से चुनाव में भी और जब देखिए तब कहते हैं कि पैंसठ परसेंट हमारे देश की जनता पैंतीस वर्ष से कम आयु की है और यही हमारी ताकत है, बिल्कुल सच कहते हैं। लेकिन उस पैंतीस परसेंट जो पैंतीस वर्ष से कम आयु की ताकत आपके पैंसठ परसेंट आपके पास है, उनकी आपने ताकत को छीन लिया है, क्योंकि वो ताकत किसी न किसी फील्ड में रोजगार करती है, वो कुछ भी हो सकता है। अगर उनके पास रोजगार नहीं है तो वो रोजगार न होने की वजह से, ये सच है, यही एक उम्र है जो सबसे ज्यादा खर्च करती है, वो किसी भी चीज में समझ लीजिए।
जी जी
तो अगर उसकी पॉकेट खाली है, उसके पास पैसा नहीं है, तो मार्केट खाली हो जाता है। तो सरकार का आपका जो प्रश्न है, क्या सरकार समझ नहीं पा रही है, बिल्कुल सच है, सरकार ने बहुत बड़े बड़े कदम उठाए हैं, लेकिन वो कदम केवल कागजी है, वो आंकड़ों पर है। ये सरकार इस वक्त सबसे बड़ी कमी है पिछले दो सालों से देखने में आ रहा है इस मुद्दे पर, ये आंकड़ों का खेल खेल रही है। ये भूल जा रही है कि यही 2013 में जब महंगाई को लेकर 10 साल की चलती यूपीए गवर्नमेंट, इतना बड़ा अर्थशास्त्री मनमोहन सिंह, उसको जनता ने उखाड़ फेंका था, उसमें अगर सबसे बड़ा फैक्टर था तो महंगाई है।
जी ठीक है
अगर ये सरकार नहीं चेतती है तो निश्चित रूप से ये महंगाई उसके लिए बहुत नुकसानदेह है।
ठीक है। और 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 यह एक खतरे की घंटी, क्या क्या इससे एक अनिरुद्ध सिंह जी, क्या आपकी सरकार के लिए या हमारी सरकार के लिए एक इसे खतरे की घंटी न माना जाए?
बिल्कुल
जनता आखिर इन तमाम चीजों से त्रस्त है। जनता किन चीजों को लेकर के आप में विश्वास बहाल रखे, कायम रखे? आप जिन मुद्दों के सहारे में 2014 में सत्ता में आए, वही स्थिति तो अब हो रही है।
देखिए 2019 का 2019 के चुनाव 2018 में हम जब तीन स्टेट हम चुनाव हारे तो लोगों ने यही बोला था खतरे की घंटी हम नहीं आएँगे, वापस नहीं आएँगे। खैर उस डिबेट में मैं नहीं जाना, हम 303 के साथ कम होते हैं और स्ट्रॉन्ग मेजोरिटी के साथ 350 के साथ हम आते हैं, मोर देन 350। बात ये होती है कि सरकार कहाँ कहाँ काम कर रही है। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर चार पाँच सेक्टर होते हैं जो इकोनॉमिक्स के लिए बड़े जी जी
नहीं, मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करना चाहूँगा यहाँ पर। सवाल जनता की निगाह में क्या, जनता से क्या लेना देना, इन्फ्लेशन क्या है, खुदरा महंगाई दर क्या है, थोक महंगाई दर क्या है। जनता ये सोचती है कि हमें क्या चीजें हमारे हिसाब से मिल रही हैं, महंगाई कितनी बढ़ी है, तो वो रिजल्ट, वो नतीजा, वो जिस नतीजे की बात आपने की थी,
बिल्कुल, जनता तो वही सोचती है। ये इन्फ्लेशन रेट, जीडीपी, ये तो विपक्ष लेके कूदता है ना। जनता तो ये देखती है कि साहब उसको क्या मिल रहा है। जनता ये नहीं देखती कि जीडीपी क्या है, इन्फ्लेशन रेट क्या है, इंडेक्स क्या है, वो उसको इसको कंज्यूमर इंडेक्स से क्या लेना देना है। लेकिन वो तो विपक्ष लेके अगर उनसे अगर क्वेश्चन किया जाए कि एक टाइम 12 परसेंट आपका इन्फ्लेशन रेट होता था, हमारे टाइम पर 3.86।
तो मतलब यही यही बात है कि यही बात है कि पैंतीस रुपए पैंतीस रुपए के हिसाब से मिलने वाला दूध या या प्याज की कीमत डबल रेट पर जनता खरीदे।
देखिए जब्बार जी, कई क्वेश्चन आए, तीन चार लोगों ने एक ही आदमी से इतने क्वेश्चन पूछ डाले कि मुझे थोड़ा समय मिलना चाहिए कि क्वेश्चंस, ताकि मैं सबके आंसर दे सकूं।
नहीं नहीं, मैं अभी बहुत जेनरिक सवाल कर रहा हूं सर, मैं अभी आपसे बहुत जेनरिक सवाल कर रहा हूं उस नजरिए से जिसको जनता समझती है।
प्याज की कीमत का बता देता हूं मैं, नहीं प्याज की कीमत का बता देता हूं, बहुत सिंपल हमने बताया। हमने डिस्कशन के डिबेट के इनिशिएशन में ही बोल दिया था कि प्याज सबसे ज्यादा कहां पैदा होता है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में पैदा होता है, राजस्थान में पैदा होता है, सरकार हमारी नहीं है, वहां पे ह्यूज डंपिंग होती है।
ठीक है, मतलब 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 इसी पिछले डेढ़ दो महीने के अंदर सारी चीजें वहां गड़बड़ हो गई, पिछले दो महीने के अंदर सारी चीजें गड़बड़ हो गई।
और जब वहां पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट रेड करने जाता है, जब वहां पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नहीं नहीं नहीं, मैं एक दो महीने की अंतराल पे प्याज के दाम तीन महीने में तो बढ़े हैं, इसके पहले कहां प्याज के दाम बढ़े हुए थे?
सर सरकार बने हुए कितने महीने हुए अभी?
सरकार ने प्याज के दाम बढ़े कितने महीने हुए आप बता दीजिए, प्याज के दाम बढ़े कितने महीने हुए?
नहीं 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 मैं मैं नहीं नहीं प्याज के दाम प्याज के दाम आज बढ़े, प्याज के दाम बढ़े तीन, ठीक है ठीक है ठीक है, तो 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 महाराष्ट्र के अंदर जो स्थिति थी, ठीक है ठीक है ठीक है, आपकी बात मैं मान लेता हूं, लेकिन महाराष्ट्र में सरकार सरकार उस वक्त आपकी थी, आपने ऐसा माहौल दिया था, आपने ऐसी स्थिति बनाई थी वहां पर।
नहीं, प्याज के दाम तीन महीना पहले, तीन महीने पहले, छह महीना पहले तो नहीं बढ़े हैं। जुलाई में प्याज का दाम क्या था? जब्बार जी, जुलाई में प्याज का दाम क्या था? जुलाई में प्याज का दाम तो नहीं था इतना। अब आप नहीं नहीं
आप जिस बात को लेकर के ये कह रहे हैं, जिसको बुनियाद बना रहे हैं, वो क्या तर्क आपके सपोर्ट में आ रहा है?
हम्म नहीं नहीं, मैं तर्क नहीं, मैं सिर्फ प्याज की आपने बात की, प्याज का उत्तर दिया मैं, हर हर प्रश्नों का उत्तर हमारे पास में, ऐसा नहीं कि उत्तर हमारे पास में नहीं है।
ठीक है
अगर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में देखा जाए तो एनआईपी करके हम लोगों ने वहां पे निर्मला सीतारमण जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, सवा लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने के पांच साल के अंदर बात हुई कि हम उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। उसके बाद अगर रोजगार देखा जाए, कई जगह पे बिजनेस ट्रांजेक्शन मॉडल बदले। आज का यूथ जो आईएम का पास आउट होता है वो कहता है कि हम कार नहीं खरीदेंगे, ओला उबर खरीदेंगे। अगर देखा जाए एक कंपनी की कार कम बिक रही है, दूसरी कंपनी की बुकिंग इतनी ज्यादा हो जाती, वो गाड़ी नहीं खरीद मिलती है।
अनिरुद्ध जी, इस बात से किसी को इंतजार, किसी को इनकार नहीं है। यहां हमारे पैनलिस्ट ने भी यहां हमारे पैनलिस्ट ने भी इस बात पर जोर दिया कि साहब बड़े कदम उठाए हैं सरकार ने, सरकार प्रयास कर रही है।
बिल्कुल जी
सवाल यह है कि हम सरकार को एक्सपेरिमेंट के लिए बिठाते हैं, हम वोट करते हैं कि सरकार एक्सपेरिमेंट करे अपने तौर पर, या ऐसा एक्सपेरिमेंट हो जिसके बुनियाद पर नतीजा सामने आए।
जी नहीं, एक्सपेरिमेंट देखिए, एक्सपेरिमेंट तो यूपीए वन यूपीए, मैं वही बोल रहा हूं ना साहब, मैं वही बोल रहा हूं कि यही सरकार थी जिसने आज के टाइम अगर कंबाइंड इंडेक्स आप देखिए इन्फ्लेशन के कितने परसेंट है, 3.8 या 3.7 है, और एक टाइम 12 परसेंट हुआ करता 2010 2012 में। सिर्फ डिबेट किया जा रहा है कि रिटेल पे कंजम्पशन, उसके पीछे सीजनल रीजन होता है खुद।
अरे सर, मैं इस बात की चर्चा कर ही नहीं रहा हूं कि यूपीए के वक्त से के मुकाबले इस वक्त क्या है, जस्टिफिकेशन में नहीं चल रहा हूं।
नहीं नहीं, मैं कंबाइंड बात जब्बार जी अगर कंबाइंड नहीं नहीं नहीं, जब्बार जी जब्बार जी, पूरी बात कम, जब्बार जी सुन लेने दीजिए।
ठीक है, मैं मैं थोड़ी देर के लिए नवेद नवेद अयाज जी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। जी जी, मैं मैं आपकी मैं आपकी तरफ़ वापस आता हूँ।
अगर कंबाइंड Inflation rate, अगर कंबाइंड Inflation rate देखिए 3.1, 3.8 या 3.7 के आसपास है।
ठीक ठीक है ठीक है ठीक है
खुदरा जो है अगर रिटेल देखा जाए, अगर रिटेल इन्फ्लेशन देखा जाए 7 पॉइंट जो बोला जा रहा है, जो कि सीजनल्स हैं। सीजनल्स क्या होते हैं, कहीं पे सूखा आ गया, कहीं पे बाढ़ आ गया, कहीं पे सीएनआरसी कितना दंगा फैला दिया कि ट्रक सप्लाई नहीं कर पा रहा सामान को, तो कई ऐसे कारण होते हैं।
ठीक है, नवेद अयाज जी, ठीक है, हमारे साथ में अब बीएसपी के नेता पर नवेद अयाज साहब हैं। नवेद अयाज जी, ये जो इमीडिएट कॉज सामने आए हैं कि कहीं पर प्यास पैदा हुई लेकिन वो सड़ गई, उसे रखने का बेहतरीन इंतजाम नहीं था, महाराष्ट्र उसके लिए जिम्मेदार बताई जा रही है या फिर सीएनआरसी के विरोध में अब ट्रकों को रोका गया, ये एक बड़ी वजह बताई जा रही है BJP की तरफ से। आप लोग बेवजह क्या हंगामा कर रहे हैं?
देखिए देखिए, एक देसी मिसाल है कि जिस, जिसे खाने को मिले यूँ वो खेती करे क्यों। जब सारे ही काम हिंदू मुस्लिम की डिबेट से और सांप्रदायिकता से वोट मिल जाता है और सांप्रदायिकता के नाम पर देश को गुमराह करके 303 सीटें मिल जाती हैं, तो ऐसे ही आंसर दिए जाते हैं। अभी ये भाई कह रहे थे कि छह साल पहले की मनमोहन सरकार जीडीपी गिरने की जिम्मेदार है और तीन महीने की पुरानी सरकार जो है वो महंगाई के लिए जिम्मेदार है। तो आप हंसिए कि देश इनको ऊपर हंस रहा है और देश ये देख रहा है कि युवा बेरोजगार है। अभी साथी कह रहे थे कि सबसे ज्यादा नई उम्र का युवा बेरोजगार है जो बाजार को चलाता है, जो डिमांड करता है। जब डिमांड ही नहीं है तो मैन्युफैक्चरिंग कैसे होगी, और जब मैन्युफैक्चरिंग ही नहीं है तो देश जो है वो तरक्की कैसे करेगा। आज 90% मैन्युफैक्चरिंग मेड इन चाइना का चलता है, तो चाइना के विरोध की बात करते थे, खिलौना हो तो चाइना का, मोबाइल हो तो चाइना का।
अरे भाई, Apple phone made in India हो गया है, फॉक्सवैगन मेड इन इंडिया हो गया है, आप कहां देख रहे हैं?
आप ये देखिए, प्रधानमंत्री भी मुझे मेड इन चाइना दिखाई देने लगे हैं। प्रधानमंत्री जी भी मेड इन चाइना जैसी बातें करते हैं।
एप्पल तो बंद हो गया चाइना में, वहां मेड इन चाइना रह ही नहीं गया है।
आप सुनिए, आप गौर कीजिए कि छह, देखिए,
सैमसंग की सबसे बड़ी मोबाइल फोन की फैक्ट्री हो गई, सबसे ज्यादा स्मार्टफोन बच्चे यूज करते हैं।
आप देखिए, छह, छह साल पुरानी सरकार जो है वो अर्थव्यवस्था के लिए जिम्मेदार है, और तीन साल पुरानी, तीन महीने पुरानी सरकार जो है, तीन महीने पुरानी सरकार जो है प्याज के लिए जिम्मेदार है। भाई प्याज हो या किसी चीज की रेट के बाजार के मामला तो वो सेंटर से चलते हैं, और आप लोग सिर्फ और सिर्फ बरगलाने और बहकाने के लिए जाने जाते हैं। आपको लगता है कि सारे वोट हिंदू मुस्लिम करके मिल जाते हैं, देश भूखा सो जाएगा, सौ रुपए किलो आटा खरीद
छोटा सा कमेंट सर, अनिरुद्ध जी।
ये मायावती जी ने भी कहा है कि प्याज के लिए शरद पवार जी जिम्मेदार है, आप उनका बाइट उठा के देख लीजिए।
लेगा, दो सौ, दो सौ रुपए, दो सौ रुपए किलो दाल खरीद लेगा, लेकिन ये बहुत दिन नहीं चलेगा, ये बहुत दिन नहीं चलेगा।
हम हालांकि वो बात छोड़ दीजिए किसने क्या कहा है, लेकिन ये उनका तो मायावती जी ने ही कहा, इन्हीं की पार्टी के नेता उन्होंने ही कहा है।
युवाओं को रोजगार देना होगा, युवाओं को, युवाओं को रोजगार देना होगा, और युवाओं को रोजगार अगर नहीं दे पाएंगे तो इनका हाल वही होगा जो बड़े-बड़े नेताओं का हुआ है, इंदिरा गांधी का हुआ है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मनीष गुप्ता जी, ठीक है
और आप देखिए, ये नो,
ठीक है ठीक है सर, ठीक है ठीक है, अयाज जी मैं आपकी तरफ वापस आ रहा हूं। ठीक है ठीक है, मनीष गुप्ता जी, अब ऐसी स्थिति में क्या क्या इस बात से सरकार,
एक बात मैं कहना चाहता हूं, एक बात मैं कहना चाहता हूं मेरी।
बात सुनिए।
सर जल्दी से।
देखिए, इनका सबसे बड़ा और सबसे बेकार कदम रहा बहुत जल्दी जीएसटी लागू करना और नोटबंदी बिना सोचे समझे, बिना किसी प्लानिंग के नोटबंदी लाकर इन्होंने बाजार को बर्बाद किया।
ठीक है, मैं मैं आऊँगा मैं आऊँगा इन दोनों मुद्दों को लेकर के कि क्या क्या इस, इस इन दोनों चीजों ने हमारी अर्थव्यवस्था पर किसी तरह का असर डाला है बुरे तरीके से।
हिंदुस्तान की हिंदुस्तान की जो सेविंग थी, घरों की, आम आदमी की सेविंग इन्होंने बर्बाद की है।
आ, मगर मनीष गुप्ता जी, क्या इस बात से सरकार इनकार कर सकती है सिर्फ यह कह करके कि डॉक्टर मनमोहन सिंह के वक्त में ये आंकड़े थे, अब ये आंकड़े हैं, तो हम पर सवाल क्यों उठाए जा रहे हैं?
नोटबंदी ने ही बर्बाद किया है भारत।
अभी जैसा कि जिक्र हो रहा था कि रियल एस्टेट हो या फिर अब इंफ्रास्ट्रक्चर हो या फिर प्रोडक्शन चीजों के बंद हो चुकी हैं या कम हो गई हैं, सेल किस तरीके से गाड़ियों का, ऑटोमोबाइल सेक्टर हो या फिर कृषि हो, इन तमाम चीजों में इतनी बुरी तरीके से जो गिरावट दर्ज की गई है, सरकार इससे इनकार कर सकती है?
देखिए, पहली बात तो ये सरकार इनकार नहीं कर सकती, और जहाँ तक है अब मुझे ये सुनना बड़ा हास्यास्पद लगेगा, अगर आप मनमोहन सरकार से कंपैरिजन अब करते हैं, आप पहले कार्यकाल में खूब कंपैरिजन करिए, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल आपने काम किया और आपने खूब रेट घटाए और रेट घटा के आपने खूब वाहवाही ली और आप इलेक्शन जीत गए। अब इलेक्शन जीत गए, कहते हैं साहब दो टर्म पहले मनमोहन सिंह की सरकार से हमारा कंपैरिजन कर लीजिए। अरे साहब उसके आधार पर आप पहले ही वोट दे चुके हैं।
मनीष जी कोई कंपेयर नहीं कर रहा है उनकी सरकार से, नहीं नहीं कंपेयर नहीं कर रहा है।
अरे आप कंपेयर कर चुके हैं बॉस, ऐसे बात नहीं, नहीं, नहीं।
जब ये बोला जाता कि उनके पास इतने अर्थशास्त्री थे, ये थे, तो उस पर ये चर्चा होगी।
अब मेरी अब सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए भाई, अरे भाई अब सुन लीजिए, अब सुन लीजिए, नहीं, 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 सुन लीजिए।
बिल्कुल मनीष जी उस पर चर्चा होगी ना।
अब देखिए आते हैं मूलभूत कारणों पर। दरअसल क्या है, कारण नंबर वन जीएसटी। जीएसटी की वजह से बिना टैक्स की सेल बंद हो गई, जिसका देश को तात्कालिक तौर पे भले ही फायदा ना हो लेकिन लंबे तौर पे फायदा होगा। लेकिन वर्तमान में स्थिति थोड़ी टाइट हो गई, जिसके लिए हमें कहीं ना कहीं कोई रिलीफ देना पड़ेगा। दूसरा एक बड़ा समस्या इस वजह से हुई कि जितने पुराने कांग्रेस के टाइम में पिछले 10, 15, 20 सालों में जितने एनपीए हुए बैंकों में, उन पर अब सरकार की तरफ से इतना कड़ा नियंत्रण हो गया कि नए लोन अब आसानी से नहीं दिए जा रहे हैं, और जिन लोगों को लोन दिए भी गए हैं वो भी रिव्यू हो रहे हैं। जैसे मेरे पास ही अगर कोई 20 करोड़ की लिमिट हो तो मेरे पास बैंक से फोन आता है कि भाई अपनी लिमिट रिव्यू कर लो, अगर आपको जरूरत नहीं है तो आप अपनी लिमिट घटाओ। मैं 18 कर रहा हूं साहब आपकी लिमिट, आपकी 18 करोड़ 20 लाख यूज है तो 20 लाख जमा कर दीजिए। और इसका भी दूरगामी परिणाम बहुत अच्छा होगा क्योंकि खराब हाथों में लोन नहीं जाएँगे। अब जो पिछले कई सालों में 1 लाख करोड़ के लोन एनपीए हो गए हैं और ऐसी बड़ी स्थिति है, जैसे कि आज सुनने में आ रहा है येस बैंक की भी दिक्कत हो रही है, या और जगह जिस तरीके से एनपीए बैंकों में है, रिपोर्टेड नहीं है, अगर 2 सालों में जिस तरीके से रिपोर्ट हो गए तो ये और खराब स्थिति होगी। तो ऐसे में लोन मिलना कम हो रहा है। लोन मिलना कम हो रहा है का मतलब क्या है कि जो मनी का इनफ्लो है वो Economy में नहीं है, इंडिविजुअल के हाथ में पैसा नहीं आ रहा, वो खर्च करना चाहता है कर नहीं पा रहा। और जब एक तरफ से नहीं आगे बढ़ेगा, कंज्यूमर के हाथ से पैसा निकल के बिजनेसमैन के पास नहीं जाएगा, तो चक्का स्लो होता जाएगा और ये चक्का लगातार स्लो होता जा रहा है।
अब इसको पंप इन
नहीं नहीं तो सवाल यह है कि ये स्लो होने का प्रोसेस तो अभी कुछ महीने में शुरू नहीं हुआ ना।
नहीं नहीं, देखिए ऐसा होता है, ये ये
ये तो ये तो ये तो चल रहा है, ये तो लगातार चल रहा है। तो ऐसे में इसमें सरकार को कोई बड़ा कदम एक तरीके से एक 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 सर्जरी की जरूरत होती है इसमें, तो वो सर्जरी आपको दिख रही है अभी?
मैं बताता हूं इस पर बिल्कुल। अब देखिए, जब चक्का स्लो होता है तो जब तक परिणाम आते हैं तब तक पीछे काफी पहले की बात हो चुकी होती है। ये चक्का जो आज स्लो दिख रहा है, ये पिछले ए, एक साल से स्लो होता होता अब और खराब पोजीशन पे आ गया है, जबकि ये स्थिति 2016-17 के आंकड़े हैं ये, जिनका रिजल्ट अब आ रहा है, और जो करेक्टिव एक्शन 17-18 में लिए गए उनके अब रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। पहली बात तो ये है कि जिस तरीके से लोन मेला का आयोजन किया गया और भी कई सारे कामों में लोन देने की कोशिश की गई, उनसे कुछ लाभ होगा। जिस तरीके से एनसीएलटी के आने के बाद लगातार स्ट्रेस जो है खराब कंपनियों से पैसा फंसा था वो निकला है, तो अगले दो सालों में
ठीक है, ठीक है, मगर
16 लाख करोड़
धीरे धीरे
मगर मगर
रुपया था
रिजल्ट
आंकड़ों के लिहाज से,
2013,
आएगा।
आंकड़ों के लिहाज से कितनी रिकवरी अभी तक हो पाई सर?
जब्बार जी 16 लाख करोड़ रुपया था स्ट्रेस असेट्स जो है 2013-14 में 16 लाख करोड़ था, आज वो 9 लाख करोड़ के आसपास वो घटते घटते
आंकड़ों के लिहाज से,
मेरा मेरा कहना यह है कि अब जैसे
ठीक है, ठीक है, मगर इसके साथ में यह भी तो आंकड़ा है कि कैश उस वक्त जो चलन में था, आज के वक्त में क्या कैश कितना कितना उसका दर है चलन में, क्या फायदा हुआ नोटबंदी और जीएसटी के? आप ठीक है, ठीक है, ठीक
मोर देन 3 लाख सेल कंपनीज बंद हो गई, आईटीआर भरने वाली संख्या बढ़ गई।
नहीं नहीं, ये कोई बेनिफिट नहीं है बॉस, महंगाई के
है,
बेनिफिट क्यों नहीं सर? सेल कंपनीज बंद होना बेनिफिट नहीं है।
लहंगा से। अरे आपने आपने एक लाख एक लाख एक crore income tax return hold return भरने वाले बढ़ा दिए, लेकिन उनसे टोटल मिला के दस हजार रुपए की इनकम टैक्स रेवेन्यू नहीं हुई, तो क्या फायदा हुआ ऐसे एक लाख रुपए भरने का?
नहीं नहीं,
आपको बता दूं,
टैक्स नेट में लोगों को ज्यादा से ज्यादा लोग
सवाल वही है,
सात करोड़ इनकम टैक्स रिटर्न वालों में से तिरासी परसेंट लोग एक हजार रुपए से कम की रिटर्न भरते हैं।
टैक्स नेट में आ रहे हैं मनीष जी, ज्यादा से ज्यादा लोग टैक्स नेट में। आप क्या चाहते हैं?
एक हजार रुपए से कम की रिटर्न पांच करोड़ लोग भरते हैं।
मैं करो ठीक है, 500 रुपए रिटर्न भरते हैं ना, भरते तो हैं। मोर देन पीपल टैक्स नेट में आने चाहिए।
आप समझते क्या हैं आप देश को?
एक अच्छी अर्थव्यवस्था के लिए ज्यादा से ज्यादा लोग, अगर जो आज 1000 रुपए दे रहे हैं, कल वो 2000 देंगे, कल वो 10,000 देंगे।
आपको इनकम टैक्स पिछली बार आपने इनकम टैक्स में छूट देने के नाम पर जनता को जिस तरीके से बेवकूफ बनाए, जनता समझ चुकी है। और इस बार की बड़ी भाई पांच लाख तक टैक्स छूट दे देंगे और बाद में पता चला अगर किसी की पांच लाख तीस हजार इनकम है तो उसे ढाई लाख के ऊपर सारा टैक्स देना है। आपने सारा गुड़ गोबर उसी समय कर दिया और आज देख रहे हैं हम लगातार मीटिंगों में निर्मला जी नजर नहीं आ रही हैं।
ठीक है,
तो आपको यहां ध्यान देने की जरूरत है, इनकम टैक्स के मोर्चे पर आपको बड़ी छूट देनी ही पड़ेगी, बजट में यह काम आपको करना ही पड़ेगा।
ठीक है, ठीक है। और ऐसे में अनिल मिश्रा जी, ऐसे में क्या ये माना जाए इसका नतीजा अगला जो अब हमारा बजट आएगा वो किस तौर पर अंदाजा फिर लगाया जाए उस पर?
नहीं, आपके प्रश्न का मैं जवाब दूंगा, लेकिन अभी मैं अनिरुद्ध जी भी बोल रहे थे, मनीष जी भी बोल रहे थे, मैं इसमें थोड़ा सा इंटरप्ट करना चाहता हूं जो मैंने देखा, समझा, जाना। देखिए, इस सरकार की सबसे बड़ी कमी, आज हम लोग महंगाई बात कर रहे हैं, ऐसे बहुत से मुद्दे हैं, लेकिन उसका सबसे बड़ा इफेक्ट महंगाई पे भी देखने को आ रहा है। इस सरकार के साथ कमी यही है कि यह सरकार, मैं खुलकर कहता हूं, कागजों में, फाइलों में और आंकड़ों में उलझी हुई है पहले दिन से।
ये सच्चाई को स्वीकारने को तैयार नहीं है। उसको इनका अहम कहिए, उनका गुरूर कहिए या जिद्द कहिए। मैं उसका बहुत छोटा सा उदाहरण बता रहा हूं जो कि आज सरकारी डिपार्टमेंट भी एक्सेप्ट करने लगे हैं। आज ये देश दिन अगर ये देख रहा है तो उसका सबसे बड़ा कारण है नोटबंदी और दूसरा सबसे बड़ा कारण है जीएसटी। जीएसटी का विरोध किसी को नहीं है, लेकिन जीएसटी जिस वक्त लागू की जा रही थी और जिस तरह से लागू की जा रही थी, चाहे विपक्ष हो या पूरा देश विरोध किया था, लेकिन उस जिद्द में चूंकि तुरंत रातों रात लागू करना है और जिस ढंग से जितने हर्षोल्लास के साथ एक त्योहार के रूप में किया गया, लेकिन लेकिन आप सुन लें, आप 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 उसको उसके
हमें याद है कि रात के 12 बजे जिस तरीके से जिस अंदाज में हुआ था, लेकिन सरकार को क्या उस वक्त ये उम्मीद थी कि ये जमीनी स्तर पर वर्क कर जाएगा,
जब्बार जी मैं इस पे आना
नहीं तो मैं इसीलिए एक मिनट
फजीहत नहीं होगी?
चाहूंगा।
मैं बोल लूं तब आप बोलिएगा, क्योंकि मैं आप पे आरोप लगाऊं तो आप जवाब देंगे।
इस जी
अच्छा, मेरा यह कहना है कि जीएसटी जब लागू हुआ उस वक्त जो जो चीजें चिताई गईं, आज आप देखिए पूरे ढाई से तीन साल के बाद लगभग वही वही चीजें वापस करनी पड़ी हैं, लगभग। तो मेरा ये मानना, ये जो ढाई तीन साल का अर्थव्यवस्था को चौपट करने का समय गुजरा, जिसमें आप तेज गति से आगे बढ़ सकते थे, नहीं बढ़ सकते थे तो कम से कम जो वर्तमान प्रक्रिया थी उस वक्त तत्कालिक उसको आप मेंटेन रखते। लेकिन ये ढाई साल एक तरफ नोटबंदी ने पूरे देश की कहीं ना कहीं पूरी एक जो लघु मध्यम उद्योग थे उनको पूरी तरह से नेस्तनाबूद कर दिया।
कमर तोड़ दी। जी जी उसकी,
ये नेस्तनाबूद शब्द कहना कहीं गलत नहीं है। मैं छोटा सा उदाहरण बताता हूं, शायद अनिरुद्ध जी को पसंद ना आए। इसी नोएडा में जहां हम लोग बैठे हुए हैं, नौ सौ फैक्ट्रियां बंद हुई हैं, नौ सौ सरकारी आंकड़े बता रहा हूं, बिना सरकारी आंकड़े न जाने कितनी पर, और लगी कितनी कहने को जिस पर यह सरकार बार बार पिंच करती है। एक केवल मोबाइल उद्योग की दो फैक्ट्रियां आके लग गई, उसी दो मोबाइल फैक्ट्रियों के बहाने पूरी नौ सौ की नौ सौ फैक्ट्रियां। आप सोचिए कितनी बड़ी बेरोजगारी पैदा हुई होगी, कितना बड़ा रुपए का ट्रांजैक्शन डंप हो गया, कितना बड़ा रुपए का ट्रांजैक्शन जो मार्केट को मूव करता था वो खत्म हो गया। ठीक वही चीज जीएसटी का इफेक्ट रहा। जीएसटी जिस वक्त अट्ठाईस परसेंट, अट्ठारह परसेंट, बारह परसेंट पांच चरणों में लाया गया, छोटे और मध्यम लघु उद्योग जितने भी थे वो पूरी की पूरी तरह टूट गए इस उलझे उसमें।
और जी
आज भी मैं आपको कह रहा हूं, आज भी आप पता कर लीजिए तो पचास परसेंट ज्यादा लघु एवं मध्यम उद्योग इस जीएसटी कारण बंद हो गए। अब उसके बाद तीसरा मैं कारण बता दूं, फिर हमारे और साथी बोल लेंगे।
ठीक है
तीसरा जो सबसे बड़ी कमी, देखिए मैं आपको बहुत खोल के बोल रहा हूं, सरकार बात करती है, कहती है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और साथ में कहती है कि गरीबों की ये सरकार है, गरीबों के लिए काम करती है। लेकिन सबसे बड़ी कमी जो देखने में आ रही है, आज भी हम अपनी कृषि व्यवस्था पर बिल्कुल नहीं ध्यान दे रहे हैं। ये सरकार खासकर नहीं दे रही है, आंकड़ों और भाषणों में बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन आज ये दिन देखने को मिल रहा, उसका सबसे बड़ा कारण है कि आज भी जो हमारी कृषि व्यवस्था है उसका जो लेखीकरण है, उसका जो एक मॉनिटरिंग होना चाहिए बिल्कुल नहीं है। जो सरकारी आंकड़े दिखाए जाते हैं उससे कई गुना ज्यादा हमारे चीजें खराब होती हैं।
ठीक है अनिरुद्ध सिंह जी
खासकर एक मिनट बोल दूं, अगर
जी
जी
याद हो तो यही मोदी जी दो हज़ार चौदह चुनाव में बहुत अच्छी व्यवस्था बताए थे कि हमारे यहां अन्न क्यों बर्बाद होता है, महंगाई क्यों होती है, हम कैसे कोल्ड स्टोरेज की चेन चलाएंगे, कैसे हम फसलों का उपज बढ़ाएँगे। लेकिन आज बड़े शर्म के साथ कहना पड़ता है कि उस कोल्ड स्टोरेज में कहीं एक भी कोल्ड स्टोरेज की बढ़ोतरी नहीं हुई, कहीं एक भी उस फसल उत्पादन या उस फसल संरक्षण की बात नहीं की गई है। तो अगर इस तरह की व्यवस्था रहेगी तो मैं नहीं मानता कृषि व्यवस्था जब तक नहीं सुधारी जाएगी भारतीय अर्थव्यवस्था को कोई नहीं संभाल सकता।
जी। और अनिरुद्ध सिंह जी, ये सारे ये सारे महत्वपूर्ण बिंदु
ये चैलेंज है मेरा।
लेकिन मुझे समय दीजिएगा।
हैं जिन जिनका जिक्र उन्होंने किया।
जी।
अब सवाल ये उठता है, आम आदमी तो यही पूछेगा ना साहब कि आपने कागजों में कागजों के अंदर सिर्फ पोस्चरिंग की है, सिर्फ पोस्चरिंग की है, यह आरोप आपके ऊपर तो लगेंगे।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल बता रहा हूं, मैं बिल्कुल बता रहा हूं। किसानों को लेकर मैं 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 उल्टा चलूंगा कि अनिल मिश्रा जी जो लास्ट में पूछा उसका पहले आंसर दूंगा कि किसानों की बात करते यही सरकार थी जिसने सबसे पहले एमएसपी लाई, यही सरकार थी जिसने इक्विपमेंट खरीदने पे सबसे पहले सब्सिडी लाई, यही सरकार थी जिसने ट्रैक्टर पे जो 40 करीब 38 परसेंट टैक्स लगता था डायरेक्टर उसको घटा के 12 परसेंट तक लाया, यही सरकार थी जिसने यूरिया के अंदर घोटाले होते थे नीम कोटेड यूरिया लाया, यही सरकार थी डीएपी के अंदर जो सब्सिडी लेके आई, यही सरकार थी जो बीज के अंदर सब्सिडी लाई, यही सरकार थी जो हर ब्लॉक में एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर डेवलप किए, यही सरकार थी जो कॉल सेंटर डेवलप किया, यही सरकार थी सारे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज के क्लब किया, उनके नेटवर्क डेवलप किए एग्रीकल्चर क्षेत्र में इससे ज्यादा।
मनोज तिवारी जी जवाब तैयार रखिएगा।
उसके बाद आते
एक मिनट इसी बोल दो, एक मिनट फिर आप आगे बढ़े प्लीज प्लीज अगर माइंड न करें।
जी क्या
इतना इन्होंने गिनाया कितना अच्छा। देखिए मेरा आरोप क्या था, सारी कागजी फाइलों और इसी का बात सुन ले, बात सुन ले, मैं रिजल्ट बता रहा हूं।
जी जी नहीं कागजी नहीं, एमएसपी मिल रहा है नहीं मिल रहा है, एमएसपी सर मिल रहा है नहीं मिल रहा है?
लेकिन हमारा कृषि विकास दर जो सात और आठ परसेंट होता था पिछले तीन सालों से दो ढाई करते हुए आज एक दशमलव नौ परसेंट है।
मैं आपने कहा नहीं नहीं कागजी नहीं, एमएसपी मिल रहा है नहीं मिल रहा?
अगर सोचिए इतनी अच्छी रिकॉर्ड उत्पादन या
मिश्रा जी आप बता दिए एमएसपी मिल रहा है नहीं मिल रहा सर?
एक बड़ी लंबी खाई है अनिरुद्ध
इतनी चीजें की जा
अरे
जी,
रही हैं तो
आप अरे
एक बड़ी
रिजल्ट तो हमें
आप तो हमसे
लंबी खाई पैदा हो गई है।
जीरो मिल रहा है।
वरिष्ठ हैं साहब, आप हमसे सीनियर हैं, आप बता दिए एमएसपी मिल रहा है किसानों को नहीं मिल रहा है साहब।
एक एक नहीं नहीं, कृषि विकास दर में एक बड़ी लंबी खाई है सर, बहुत बुरी तरीके से गिरावट दर्ज की गई है, कैसे भरपाई करेंगे उसकी?
मैं भी मैं भी नहीं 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 मैं भी कृषक क्षेत्र से आता हूं, ऐसा नहीं कि मुझे एग्रीकल्चर के बारे में नॉलेज नहीं है, हमारे फैमिली बैकग्राउंड में एग्रीकल्चर होती नहीं है।
जी
एमएसपी मिल रहा है, आप जाइए रजिस्टर्ड करिए, वहां पे आपका धान और गेहूं का सरकारी मूल्य वो मिल रहा है आपको, क्यों नहीं मिल रहा है?
मैं आपको एक जमीनी हकीकत बताता हूं सर।
अब अब बात आती है जीएसटी को लेकर, सर जीएसटी को लेकर जब्बार जी, हिंदुस्तान पूरे विश्व में, जब्बार जी बस एक सेकंड, एक सेकंड
सर मैं मैं मुझे लगता है यहां पर आपको मैं एक जमीनी हकीकत बताऊं सर, एक सेकंड सर। अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी, मैंने एक्सपीरियंस किया है, मैं भी एक, एक किसान परिवार से आता हूं।
जी
आप गांवों में जाकर के सर्वे कर लीजिए, कितने प्रतिशत लोगों के धान गेहूं उस सरकारी कांटे पर जाकर के तौलाए जाते हैं, आप जरा जाकर के चेक कीजिए।
जी। अब देखिए जब्बार जी, देखिए सुविधा हमको मिली है, सुविधा हमको मिली है, हमारा आदमी सुन लीजिए, सरकार का सुविधा मिली है, वहां पे सचिवालय बने होते हैं।
नहीं नहीं, आप जरा जाकर के चेक कीजिए, आप जाकर के चेक कीजिए। एक गांव से मुश्किल से एक शख्स जो सबसे रईस आदमी होगा या कोई बिचौलिया जाकर वहां पर खरीदता है।
नहीं नहीं ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है, ये सरकार किसी रईस की नहीं है।
मैंने इस चीज को आपको मैं बताऊं, मैं आपको बताऊं, मैं इस चीज को एक्सपीरियंस कर चुका हूं। मैंने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को फोन करके उसके बाद में मुझे अपने घर का अगर ये गन्ना गेहूं तोलवाना था, उसके लिए नाको चने चबवाने पड़े, तब जाकर के आठ दिन की लंबी लाइन के बाद में वो काम हो सका है।
असली सच्चाई यही
तो
नहीं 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 नहीं
है।
सवाल यह है कि कागजों में पोस्चरिंग की बात तो बहुत अच्छी है।
नहीं अरे साहब हमारी भी खेती होती है और एमएसपी में सीधा वहां तोला जाता है, ऐसा नहीं है कि वहां अप्रोच लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, वैसा नहीं है।
नहीं नहीं सर, हम आपकी पॉलिसीज जो है उसका बखान तो कर रहे हैं सर। सर मैंने एक्सपीरियंस किया है।
हाँ हो सकता है कि एक दिन में तौल ना हो पाए, दो दिन में तौल हो जाए, तीन दिन में तौल, इसके लिए अप्रोच लगाने की आवश्यकता नहीं है। और उनके उन कर्मचारी अधिकारी के खिलाफ कड़ा एक्शन ये सरकार ले रही है, वो छोड़ नहीं रही उनको। अब बात आती है जीएसटी के लिए, पूरे विश्व में एक ऐसी गवर्नमेंट बता दी है जीएसटी के बाद कम बैक हुई है, मोदी सरकार को लोग बोलते थे कि जीएसटी ला रहे हो, कम बैक नहीं होगा, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, हर जगह पे फेल हुए, और हम 303 के साथ मोर देन 350 एनडीए के साथ हम कम बैक होते हैं।
ठीक है, ये तो नहीं मानते हैं कि उसका फायदा लंबे अरसे के बाद में आएगा, लेकिन आप कितना, आपने कितना उसमें एक्सपेरिमेंट किया सर?
डेमोनेटाइजेशन होता है। मनीष गुप्ता जी ने बहुत सही बात कही थी। नहीं नहीं सर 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 क्यों नहीं एक्सपेरिमेंट होना चाहिए?
कितनी बार आपने उसमें बदलाव किया?
ये लोगों का अधिकार है।
सवाल यह कि तो तैयारियाँ किस बात की थी सरकार की?
अगर आज मनोज तिवारी जी कहते हैं कि इनको ये दिक्कत है तो सरकार में हम बैठे, इनका अधिकार है कहने के लिए, और उसका एक्सपेरिमेंट क्यों नहीं किया जाना चाहिए?
नहीं नहीं, क्या सवाल इसीलिए तो उठेंगे ना, सवाल तो इसीलिए उठेंगे ना कि आपने सारी चीजों का सर्वे करके सही ढंग से इसको लागू करने की कोशिश नहीं की, इसका मतलब यह हुआ।
सरकार देखिए, ऐसा हम नहीं कह रहे हंड्रेड परसेंट, लेकिन हाँ हमारा काम है, हमारी नीयत साफ है ना। हम जीएसटी लेके आए, मनीष गुप्ता जी ने बहुत बढ़िया बात कही, सारी बातों में इनकी एक बात से सहमत हूं, लोगों की आदत हो चुकी थी बिना टैक्स के सामान बेचने, कुछ लोगों की आदत।
ठीक है
क्या मतलब है कि बिना टैक्स के सामान क्यों बेचा जाए अगर उनके साथ फॉर्मल सेक्टर हो रहा सारा चीज। ये अभी अनिल मिश्रा जी ने कहा कि मोर देन 900 कंपनी नोएडा के अंदर बन गई, क्या सब काले धन से चल रही थी क्या? अरे भाई आपके पास पैसा था, आपके पास लेजर था, अगर आपका मान ले कैश का पैसा था तो आप ले जाके क्यों नहीं जमा किए? ऐसा नहीं है कि 900 उससे ज्यादा कंपनी स्टार्टअप्स खड़ी हुई हैं। मैं कम से कम 10 स्टार्टअप्स का नाम बना दूं कि जो 2016 नवंबर के बाद खड़ी हुई, आज बहुत कम से कम हजारों लोगों को रोजगार दे रही हैं।
मनोज तिवारी जी, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, सर उस बात से इनकार नहीं, ये चीजें सामने आई हैं, शुरू हुई हैं, लेकिन सवाल यह है कि इन तमाम चीजों के बावजूद अगर ये दुर्दशा है तो फिर इसका फायदा क्या? मनोज तिवारी जी
देखिए जब
नहीं, दुर्दशा क्या सर? बोलिए।
जब्बार भाई, मुझे लगता है कि आपने मुझे मौका दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
सर माफी चाहूंगा आपके पास में, चूंकि चूंकि मेरे साथ में एक, एक, एक इकोनॉमिक एक्सपर्ट और एक वरिष्ठ पत्रकार थे जो आप ही का काम कर रहे थे, यानी कि विपक्ष जो कि जनता की आवाज होती है, सवाल कर रहे थे BJP प्रवक्ता से।
नहीं नहीं, मैं आपको एक बात बताता हूं। दरअसल क्या है, मैं नहीं नहीं जब्बार भाई, जब जब जब्बार भाई, जब्बार भाई, जब्बार भाई, नहीं, मुझे उसे कोई दुख नहीं है।
जी
मैंने कहा कि जिन चीजों पर हम लोग बहस करें, मैंने पहले भी कोट किया इस बात को कि यह सरकार आर्थिक मामले पर बिल्कुल ना समझदार है। उसका एक कारण मैं आपको बताता हूं। पूरी दुनिया को डेवलपिंग कैटेगराइजेशन में चार श्रेणियों में रखा गया है। एक है अग्रणी, उच्च क्षमता, लीगेसी और विकासोन्मुख। भारत आता है लीगेसी सेंटर में। लीगेसी राष्ट्र के लिए किन किन चीजों की आवश्यकताएं होती हैं, इसको यह सरकार समझ नहीं पा रही है। सबसे पहला काम उत्पाद और दूसरी काम जटिलता। उत्पाद के आधार पर यह सरकार जो है नौवें पोजीशन पर है और जटिलता के आधार पर अड़तालीसवें नंबर पर है। अब मैं उसका कारण बताता हूं। इन्होंने कहा कि निर्मला सीतारमण जी का बयान था जो लीगेसी के राष्ट्र हैं।
साथ में कांग्रेस के भी बताते चलिए ना, ताकि कंपैरिजन बेटर रहेगा।
नहीं नहीं, अरे मैंने पहले, मुझे लगता है आप मेरी बात को सुनिए, आप बिल्कुल जितना चाहे प्रश्न कर लीजिएगा।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं आप जैसे अपनी हिंदुस्तान की वर्तमान पोजीशन है, मैं कह रहा हूं कंपैरिजन ठीक ठीक करते रहिए ना,
अरे जितना प्रश्न या आप अगर सुनना चाहे तो बोलिए, नहीं सुनना चाहे तो मैं बंद कर देता हूं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, मैं
नहीं, आप, मैं बता रहा हूं ना सर,
एनालिसिस आपका ठीक रहेगा।
करेक्शन करवाऊंगा आपसे।
सुन तो लीजिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है मनोज जी,
मैंने कहा कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन की अभी घोषणा, हमारे साथी ने कहा कि निर्मला सीतारमण जी का बयान आया था, फाइव ट्रिलियन Economy का इनका टारगेट था और अब ये फाइव ट्रिलियन Economy का टारगेट 2030 तक चला गया। अब पैसा कहां से आएगा? ये सरकार किन मामलों में उलझा रही है? अनिल जी के बात से मैं बिल्कुल सहमत हूं कि आंकड़ों के खेल में उलझी हुई है सरकार। कर क्या रही है?
हमारे पास 1.25 मिलियन पर ट्रिलियन पैसा अभी हमको Economy के लिए खर्च कर रहे हैं। ये इंफ्रास्ट्रक्चर का पैसा कहां से आएगा? ये आएगा सर मॉनिटरिंग फंड से, फंड ऑफ फंड से, स्ट्रेटेजिक फंड से। इन तीनों में सरकार के पास पैसा नहीं है, पहली बात। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं, जितने भी इसकी वजह से हुआ क्या कि उत्पाद घट गए। तीसरा क्या हुआ, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर खत्म हो गया। चौथी, पहले सुन लीजिए, बिल्कुल तसल्ली बख्श आंकड़ों के साथ अनिरुद्ध भाई आपसे हम जवाब लेंगे। चौथी बात क्या है, जितने भी लघु उद्योग हैं भारत में जटिलताओं की वजह से मार खा गए। जटिलता क्या था? जीएसटी। लोगों को समझ नहीं पा रहे हैं। जैसे मैं भी एक छोटा उद्योग करता हूं, मुझे आज तक यह समझ में नहीं आया कि किन किन सेक्टर्स पर मुझे जीएसटी देना है और किन किन चीजों पर नहीं।
मगर ये तो पहले से तय था ना कि थोड़ा इसमें वक्त लगेगा, धीरे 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 इसको आसान बनाए जाने की प्रक्रिया सरकार कर रही है।
देखिए, मैं मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं जब्बार भाई, जब्बार भाई, जीएसटी की प्रक्रिया उतनी गलत नहीं है जितने उसके क्रियान्वयन को लेकर के है, और जितना उसको इसको डिफरेंट सेक्टर में कर दिया गया। सेवन स्लैब में है सर, सिंगल स्लैब में जीएसटी, कांग्रेस ने कहा था कि हम सिंगल स्लैब, स्लैब में जीएसटी लेकर के आएंगे। अगर सिंगल स्लैब जीएसटी होता तो आज उत्पाद की स्थिति दूसरी होती, मैन्युफैक्चरर्स का रेट कम होता, बाजार में एक्सचेंज रेट बढ़ता, खरीदारी की कैपेसिटी बढ़ती। खरीदारी की कैपेसिटी खत्म हो गई है, बाजार में पैसा नहीं है। दूसरी बात। तीसरी बात, आप जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं वर्ल्ड मार्केट में, इसको समझिएगा, आप कंपीट नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी मार्केट से आप कंपीट नहीं कर पा रहे हैं। भारत बहुत बड़ा बाजार है, बहुत बड़ा बाजार है। तो आप बाजार होने के बाद क्या कर रहे हैं, आयात को बढ़ा दिया आपने, निर्यात आपके घट गए, आपके पास पैसे नहीं आ रहे हैं। एक तो आपके पास फंड नहीं है, दूसरा निर्यात के ऊपर पैसा नहीं है।
कोई आंकड़ा तो दीजिए, कोई आंकड़ा भी दीजिए भाई, आंकड़ा दीजिए,
ठीक है, ठीक है,
भाई मैं, मैं वही तो बता रहा हूं आपको।
कितना
वो आंकड़ा मैं मनीष
अरे मैंने
बढ़ गया कितना घट
गुप्ता जी,
बढ़ा
गया बताइए ना।
मनीष गुप्ता जी से इस पर मैं लूंगा।
तो मैंने आपको बता दिया।
ठीक है, ठीक है,
देखिए, मैंने आपको स्पष्ट बताया कि सरकार फेल कहां कर गई है, आपके पास पैसा घटते चला जा रहा है। अब एक देखिए, एक नया मामला आ गया है, रिजर्व बैंक से फिर सरकार ने पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का डिमांड किया है।
ठीक है, ठीक है,
हम कह रहे हैं कि आप जो है संचित कोष का पैसा खजाना खाली करते चले जा रहे हैं, आप उत्पाद को बढ़ा नहीं रहे हैं। जो सेक्टर्स है जहां से पैसे आ सकते हैं वो सेक्टर्स बंदी के कगार पर है, तो सरकार की स्थिति क्या होगी?
ठीक है। अब जवाब थोड़ा सा जवाब लेते हैं, उसके बाद में मनीष जी की तरफ चलेंगे। अनिरुद्ध सिंह जी, ये तो मानते हैं ना कि मार्केट में पैसा नहीं है, लोगों के पास में लोगों नहीं नहीं लोगों के पास में खरीदारी की कैपेसिटी घटी है कि नहीं बढ़ी?
जी देखिए, नहीं नहीं देखिए मार्केट में पैसा है कैसे नहीं, मैं बता रहा हूं, रोज हाईवे कितनी बनती है, हाईवे कितनी बनती है, पार्क
अरे अनिरुद्ध भाई, फिर आप
खरीदारी की कैपेसिटी
नहीं
वही, फिर वही बात,
घटी है कि नहीं
नहीं नहीं फिर
आप बचपना
घटी है?
वही आप मनोज भाई,
वाली बात करते हैं।
एक सेकंड,
अरे
मैं आपको बहुत धैर्य से सुना,
एक सेकंड,
आपको मैंने बता, सुनिए, देखिए आप बोलिएगा, मैंने आपने
बहुत पेशेंसफुली आपको सुना, प्लीज प्लीज मनोज भाई
मनोज जी, मनोज जी,
बोला, मैं बीच में इंटरप्ट
बहुत धैर्य से आपको सुना,
मनोज जी, मनोज जी सुन लेते हैं आप।
नहीं करना चाहता हूं। आप पता उसको डाइवर्ट कहां कर रहे हैं?
मैं डाइवर्ट कहीं नहीं कर रहा हूं,
अरे रोड का पैसा कहां से आएगा? मैंने तो बोला कि तीन सेक्टर हैं, तीनों सेक्टर में आप अच्छा एक बात का जवाब दे दीजिए, एक बात का मुझे नहीं सर, अनिरुद्ध भाई, अनिरुद्ध भाई, मुझे लगता है कि आपको इस बात की फिर गलत जानकारी है, आपको फिर इस बात की गलत जानकारी है।
आप प्लीज आप देख लिए, देख लीजिए, आप बोलने नहीं दे रहे हैं आप मुझे। मैं आपके तरीके से नहीं कि सोना जो घर का रखा था निकाल के गिरवी कराऊं इंग्लैंड में, आपके तरीके से नहीं था। और आरबीआई का पैसा सरकार जनता का पैसा है तो जनता को उसमें खर्चा हो, उसमें क्या दिक्कत है?
अरे मैंने बोला आपके पास जेब में पैसे कितने हैं उसके अनुसार खर्च कीजिएगा ना।
नहीं तो rahul Gandhi जी को थोड़ा हिसाब कोई देने जाएगा, उनको हिसाब कहाँ से पता है?
मैंने पूछा कि आपके जेब में पैसे कितने हैं, आप बताइए, आप बताइए।
ढाई हजार पांच सौ उनको हिसाब ही नहीं पता है।
अब फिर आप rahul Gandhi पर चले गए, आपकी आदत है rahul Gandhi.
ठीक है sir, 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 debate divert हो
Manoj जी,
आपको राहुल
जाएगी।
हमने आपको डिस्टर्ब
फोबिया क्यों है भाई?
अनिरुद्ध जी ठीक है, एक सेकंड,
नहीं किया था।
अरे भाई आपको
मनोज जी, आपको मैंने डिस्टर्ब नहीं किया था।
ठीक है,
राहुलोफोबिया क्यों है?
अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी,
ठीक है, ठीक है, अनिरुद्ध जी ठीक है,
आपको राहुलोफोबिया है,
आप उनके
एक सेकंड, एक सेकंड,
कांग्रेसोफोबिया है,
नहीं नहीं, हमें कोई
नहीं नहीं नहीं, मैं मनोज
अरे एक सेकंड सर, सर
इससे
फोबिया नहीं है।
नहीं नहीं,
बहुत
भयभीत हैं आप।
मैं मनोज तिवारी जी की बात से सहमत हूं।
महत्वपूर्ण चर्चा है।
आप कांग्रेस के वीक पॉइंट पर अटैक ना करिए प्लीज।
मनोज तिवारी जी ठीक है, ठीक है, ठीक है सर,
नहीं नहीं, मैं किसी की वीक पॉइंट पे मैं
नहीं आपको
सर अनि-,
क्यों अटैक करूंगा?
ऐसा लग रहा है, मुझे लग रहा है आप इनको अपने बंगले झांकना चाहिए,
अनिरुद्ध जी, मनोज तिवारी जी, एक सेकंड सर, लोग
हाँ
इनकी
समझना
बिल्कुल सही है, राइट
अपने अपनी
चाहते हैं, लोग
राइट राइट, बिल्कुल
बातें देखनी चाहिए।
स्थिति को, मनोज तिवारी
बिल्कुल।
अरे साहब,
जी, लोग
आप आ गए कांग्रेस,
हम अपने बगले क्या झांके,
स्थिति को समझना चाहते हैं सर, थोड़ी देर के लिए
अरे आप मजबूत करिए ना सर।
हमें
आप
एक सेकंड
मजबूत कर रहे हैं।
rahul Gandhi का दिन भर में पचास बार नाम लीजिए, मैं
सर, आप लोग, आप लोग फिर से,
अरे पचास
पचास टाइम्स बोलूंगा,
आप लोग फिर से
बार नाम तो आप लेते हैं।
आपको पचास
वही चीज करने लग गए
जब्बार जी इनका बयान क्या आया?
टाइम्स बोलूंगा।
जब्बार जी इनके बयान क्या आता है एलओपी के कि ये हिंदू आतंकवाद और मुस्लिम आतंकवाद में देश को डिबेट
अरे दुख तो मुझे तब होता है जब आप पाकिस्तान का नाम लेते हैं। अरे मुझे
सर,
करते हैं।
दुख तब
सर
Randeep
होता है जब
बहस मुड़ जाएगी
Surjewala का आज बयान आता
पाकिस्तान का नाम लेते हैं।
दूसरी तरफ।
है कि पुलवामा अटैक का फिर से इंक्वायरी करनी चाहिए।
आप rahul Gandhi का नाम लीजिए, आप rahul Gandhi की जय बोलिए, हम तो
ये इनका बयान होता है, ये
मनोज तिवारी जी, मनोज
चाहते हैं भाई, हम
पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं।
तिवारी जी, मनोज तिवारी, मनोज तिवारी जी, प्लीज प्लीज, जनता जरा समझना चाहती है कि इसको कैसे सरकार क्या कर रही है, क्या स्थिति है।
rahul Gandhi की जय बोलते हैं, अभी बोलिए।
मगर अनिरुद्ध जी, मैं जो सवाल पूछ रहा था कि क्या ये तो मानते हैं ना कि खरीदारी की कैपेसिटी लोगों की घट गई है बहुत बुरी तरीके से, इसलिए तमाम सेक्टर में।
देखिए मनोज जी को अभी फिर बुरा लग जाएगा। मैं कह रहा हूं कि देखिए हर चीज में बिजनेस ट्रांजैक्शन होता है।
मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगेगा, आप उचित बोलिए।
अगर मारुति की कारें कम बिक रही है तो एमजी हेक्टर की कारें बुकिंग पे पड़ी हुई कि आज उनकी बुकिंग दस हजार दाम। अगर मैं कह रहा हूं गाड़ियां कम बिक रही तो होंडा मारुति इन्होंने अपने दाम क्यों बढ़ा दिए? अभी अभी इसी वीक में दाम बढ़ाए। तो ऐसा नहीं है कि लोगों का लोगों का बिजनेस ट्रांजैक्शन मॉडल चेंज हुआ है।
अनिरुद्ध भाई, अनिरुद्ध भाई, एक सवाल पूछूं आपसे
अगर युवा, अरे भाई साहब मुझे बोल नहीं, मुझे फिर बोलिएगा, आप जितना मन का उतना
मनोज
मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे,
बोलिएगा।
तिवारी जी, मनोज तिवारी जी, जवाब दे
रोड हर किलोमीटर अट्ठाईस
मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे
लेने दीजिए, जवाब
किलोमीटर रोड पर डे बन
आपसे एक सवाल
दे लेने
रही, बिना पैसे
पूछूं,
दीजिए सर, सर जवाब दे लेने
बन रही।
ऑटोमोबाइल
हंड्रेड crore एयरपोर्ट
दीजिए।
पर पूछूं आपसे, आप मुझे उस बात का जवाब दीजिएगा।
डोमेस्टिक एयरपोर्ट डेवलप किया जा रहा, बिना पैसे डेवलप किया जा रहा। अगर जनधन योजना खोला गया, लोगों को सिलेंडर दिया गया, सारी चीजें की जा रही है, तो ऐसा तो नहीं है।
फिर जनधन, धन धन,
इनके, इनके जैसे तो है नहीं तीस लाख का टॉयलेट बनाते हैं।
धन धन, यही सब आपका योजना है।
इनका क्या है कि तीस लाख का टॉयलेट बनाते हैं।
गंगे, निर्मल गंगे, बोलते जाइए।
क्यों नहीं निर्मल गंगा, गंगा को साफ नहीं,
नहीं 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 नहीं
अरे बोलिए ना, कितना गंगा सफाई
गंगा मां के समान गंगा को साफ नहीं, गंगा को
ठीक
हुआ भाई?
गंदा करते हैं हम, गंगा
है, ठीक है सर, सर,
अरे कितना गंगा
को साफ ना करें,
सर,
सफाई हुआ?
गंगा को गंदा कर दे। यही लोग हैं।
डाटा दूं आपको? अरे डाटा दूं सर आपको?
ये अगर क्या कहते हैं, ये
अरे गंगोत्री से निकलकर एक सौ पांच गांव तो आप साफ नहीं कर पाए। गंगे योजना, निर्मले योजना, संस्कृतायन योजना, बोलते चलिए।
मनोज जी आप बोलिए ना, फिर अगर मैं बोलना शुरू करूंगा तो आपको दिक्कत नहीं। आप संस्कृत, अच्छा ये प्रियंका गांधी जी संस्कृत सिखाएंगी, जिनको मंत्र, मंत्र कोट करने की नहीं अकल है वो संस्कृत सिखाएंगी।
अरे बोलिए सर, अब बोलने से मनाही थोड़ी है आपको। अरे लच्छेदार भाषाओं में बोल करके जो आपका, जो आप जिस संस्कृति में और जिस लच्छेदार भाषाओं का प्रयोग करते हैं,
आप बोलिए ना, आपके पास क्या? इनके पांच पांच इकोनॉमिस्ट थे, पांचों इकोनॉमिस्ट तीस लाख का टॉयलेट बनाते थे
ठीक है,
अब उस भाषाओं को पूरा देश समझने लगा है।
अपने बच्चों की अर्थव्यवस्था ठीक। इनके दस लीडर बता दीजिए, टॉप टेन लीडर किसमें अंदर है?
बोलिए, अरे सर बोलिए,
बेल पे है, इकोनॉमिक्स करप्शन में बेल पे है। इनके टॉप टेन लीडर इकोनॉमिक करप्शन पे बेल पे है, और ये हमें अर्थव्यवस्था सिखाएंगे।
Economy भैया Economy पे चर्चा हो रही है, बोलिए बोलिए। अरे आप जाएं, जा, मैं आपको बता रहा हूं, अब आप कह तो रहे हैं, बोलते चलिए, बोलते चलिए।
इनके ये अर्थव्यवस्था कांग्रेस अर्थव्यवस्था सीखनी है जो अपने परिवार अपने बच्चों की अर्थव्यवस्था। National Herald case rahul Gandhi, P Chidambaram अपने बेटे के लिए, हर कोई साहब के, और आपसे अर्थव्यवस्था, हमें घोटालों के अर्थव्यवस्था नहीं सीखनी है, हम गरीबों के लिए हैं, सबका साथ सबकी व्यवस्था।
अरे बोलिए बोलिए, और बोलिए, अरे और बोलिए, बाद में Economy पर आइएगा जब्बार भाई, बाद में ये Economy पर आएँगे, बोलिए और बोलिए,
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, एक सेकंड, एक सेकंड सर, एक सेकंड।
अरे Economy तो आप नहीं बोलने दे रहे साहब, जैसे हम बोलते हैं तैसे
अब ऐसे में
बोला
आपको दिक्कत हो
मनीष जी,
तो।
जाती है।
मनीष जी, ऐसे में सॉल्यूशन के तौर पर आप क्या देखा जाए कि सरकार ने जो जो कदम उठाए, जिस बात का जिक्र अनिल मिश्रा जी कर रहे थे कि साहब कागजों में तो कई सारी पॉलिसीज बहुत अच्छी हैं, इन तमाम चीजों से निपटने के लिए किस किस्म की सर्जरी की अब जरूरत आपकी निगाह में पड़ रही है?
देखिए साहब, मैं जहाँ तक मोदी सरकार का विजन देखता हूँ तो वो ये समझ पाता हूँ कि अभी मोदी सरकार को सरकार बनाए हुए एक साल होने को आएगा। ऐसे में सरकार इस मुद्दे को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित नजर आ ही नहीं रही। सरकार ये टारगेट कर रही है कि अभी अगले इलेक्शन में भी बहुत टाइम है और जनता की जो है याददाश्त काफी कमजोर होती है।
मतलब सरकार की प्राथमिकता में अभी नहीं है।
मेरे हिसाब से सरकार की प्राथमिकता में अभी नहीं है, जिस तरीके से लगातार एस फोर हंड्रेड की उन्होंने डील की है, तो इस सरकार की प्राथमिकताएँ बड़ी हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो जरूरतें हैं उनको पूरा करने पर प्रयास है। रक्षा के क्षेत्र में अपने आप को पूरी तरह सुदृढ़ बनाने की व्यवस्था पर चल रहा है मामला। यहाँ अच्छा देख, देश में क्या है महंगाई, देखिए एक तरफ हम महंगाई की बात करते हैं, देखिए हम लोग अपने अपने एंगल से देखते हैं। आज सब्जियां महंगी हैं तो हमें एक एंगल नजर आता है, किसान को फायदा हो रहा होता है, और अभी सरकार सस्ती हो, सब्जियां सस्ती हो जाएंगी तो हम कहने लगे किसान के हाथ में जा क्या रहा है साहब, प्याज पांच रुपए किलो मिल रही है, किसान को दो रुपए किलो मिल रही है। तो हर एस्पेक्ट देखिए महंगाई तो देश में ही है। अब जैसे आया तो निर्यात की बात राज, रा, तिवारी जी ने की, बट उन्होंने कोई आंकड़े नहीं दिए। दरअसल व्यवस्था को, सर रुकिए सर एक मिनट रुकिए, अरे रुकिए रुकिए, व्यवस्था को गति देने की काम की जरूरत है।
तो सर किस चीज का आंकड़ा मांग रहे हैं आप, मेरे से पूछिए मैं बताता हूं।
व्यवस्था को गति कैसे देंगे? टैक्स में छूट दी जाए, व्यवस्था को गति होगी। जीएसटी के रेट्स में कुछ आइटम्स में छूट दी जाए, जीएसटी की व्यवस्था थोड़ी और बेहतर करनी पड़ेगी। मैं तिवारी जी की बात से यहां सहमत हूं।
मतलब सरकार तो लगातार जीएसटी को लेकर के एक के बाद एक स्टेप
जीएसटी एक, हाँ नहीं,
जब्बार जी
उठा रही है, काफी नहीं है।
एक मिनट रुकिए, जीएसटी एक बेहतरीन कानून है।
90% मोर देन 90% प्रोडक्ट है जो 12% के नीचे जीएसटी में है, मोर देन 90% जो डेली यूजेबल है।
आप ये समझिए, जीएसटी में मैं जीएसटी पे काम करता हूं, जीएसटी का इंप्लीमेंटेशन बहुत शानदार है, जीएस, लेकिन कुछ टेक्निकल खामियों की वजह से और हमारे देश में भांति-भांति के लोग होने की वजह से, बहुत तरह के ऑप्शन होने की वजह से ये अभी तक परफेक्ट नहीं हो पाया है। टाइम इसमें लगाया और इसमें सरकार की गलती ना हो कि प्रशासनिक गलतियां हैं, एक्सपर्ट की गलतियां हैं, बट धीरे-धीरे जीएसटी बहुत स्मार्ट होता जा रहा है और सरकार ने, आप देखिए लगातार डेडलाइन बढ़ाई है, तो आने वाले समय में ये एक ऐसी बीमारी है जिसका समाधान स्वतः ही निकलेगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अनिल मिश्रा जी, ठीक है, एक
ये ऐसी खांसी है जो धीरे-धीरे अपने ही ठीक हो जाएगी। आप छह महीने का आंकड़ा लगा लीजिए और 2020 में आप देखेंगे, इन्हीं दिनों में हम चर्चा करेंगे अगर एक साल बाद, तो महंगाई हमारे पास टॉपिक नहीं होगा।
ठीक है। अनिल मिश्रा जी, एक आरोप इस सरकार पर लगता रहा पहले भी जब स्वर्गीय अरुण जेटली जी थे, कि साहब ढाई लोग सरकार चला रहे हैं, मोदी, अमित शाह और अरुण जेटली या दूसरे लोग मिलकर के। मौजूदा स्थिति में आरोप लग रहा है कि निर्मला सीतारमन कैपेबल नहीं है इकोनॉमिक को समझने या उसके प्रति एक बेहतर निजाम बनाने के लिए, बेहतर पॉलिसीज बनाने के लिए। ये ये आरोप कुछ ठीक लगता है आपको या अच्छी प्लानिंग हो रही है, सब कुछ हो रहा है, नतीजा बस नहीं आ पा रहा?
नहीं, ये आरोप कहना गलत होगा। हम आप कहें तो बात समझ में आती है, विपक्षी पार्टियाँ कहें तो समझ में आती है। इनके अपने भाजपा मतलब सत्ताधारी सरकार की पार्टी के एक दो नहीं कई वरिष्ठ नेता और खासकर उसमें एक सबसे प्रमुख जो वक्ता हैं और जिन्होंने विपक्ष को पूरी तरह से धरातल पर ला दिया आरोप लगाने वालों पर, उनका नाम है सुब्रमण्यम जी, स्वामी सुब्रमण्यम। उन्होंने एक बार नहीं कई बार इस चीज को कहा है और वो अभी अगर लेटेस्ट आपका उनका बयान आपने पढ़ा हो तो उन्होंने यहां तक कह दिया कि मेरे तो समझ में नहीं आता कि मोदी जी किन बेवकूफों से घिरे हुए हैं जो अर्थव्यवस्था को इस कदर इतना नीचे ले जा रहे हैं कि कांग्रेस मुक्त की बजाय भारत भाजपा मुक्त हो जाएगी। तो आरोपों पे मत जाइए, मैं थोड़ा दूसरी सी बात को कहना चाहता हूं। देखिए, ये राजनीतिक पार्टियां ये कहेंगे हम जिनके अगेंस्ट बोल देंगे उनके उनको हम विरोधी लिखेंगे, जिनके पक्ष में बोल देंगे, जिनकी हमारी बातें चली जाएंगी तो उनको लगेगा ये हमारे समर्थक हैं। बात यहां नहीं, बात यहां अगर हम आप न्यूट्रल होके करें, देखिए हम आप भी एक आम पब्लिक है, हर आदमी होता है, लेकिन फिर भी, लेकिन अगर आप देखें अब सरकार का जो एक रवैया समझ में आ रहा है, अगर आप इसी साल लेके चले जाएं, सरकार पहले बजट पेश कर देती थी, बजट साल भर चलता था, तब जाके कहीं उसमें कोई परिवर्तन आता था, रिजल्ट अच्छे बुरे जैसे भी आए, कोई बीच में एक दो खामियां आए तो उसमें थोड़ा बहुत फेर बदल गए। अब आप देखिए बजट जब पेश किया जाता है तो उस बजट का कोई मायने नहीं होता। जिस दिन बजट पेश किया जाता है पूरी सरकार, प्रधानमंत्री भी कहते हैं अरे वाह इससे अच्छा बजट नहीं हो सकता, इसी निर्मला जिस पर आपका क्वेश्चन मैं उन्हीं पर बोल रहा हूं, और ये पूरा देश को इक्कीसवीं सदी में लेकर चला जाएगा। उसके बाद उस बजट की पूरे साल भर के अंदर कम से कम बीस बार धज्जियां उड़ाई गई, कम से कम बीस बार उसमें परिवर्तन किए गए। कम से कम जहां पहले अगर याद हो, मैं बहुत प्रैक्टिकल बातें कहूं, दूध के दाम कहीं जो हम लोग पैकेट में यहां एनसीआर एरिया में लेते हैं, गांव का तो छोड़िए, तो अगर साल में एक बार बढ़ता था तो हम लोग का विरोध उस पर होता था। अब तीन तीन महीने में कंपनियां दो दो रुपए सीधे बढ़ाती हैं और पूरे अधिकार से बढ़ाती हैं। आप ट्रेन हो, सब्जी हो, सब्जी में आप देखिए किस कदर किस दिन कौन सी सब्जी किस रेट पे चली जाएगी। जैसा अभी मनीष गुप्ता जी कह रहे थे, इनका शायद आकलन मैं नहीं इनसे सहमत हूं। आप इसी सीजन में देख लीजिए, जो आपका आरोप था उसी पे सिद्ध हो जाएगा कि गलत है। इसी सीजन में किसान जब आलू टमाटर उगाता है तो उसको 50 पैसे किलो नहीं मिलते, उसको सड़क पे फेंकने पड़ते हैं, और उसी सीजन में जब मंडी में बिकता है तो 60 रुपए 70 रुपए में बिकता है। ये किसका फेल्योर है? ये सरकार के मैनेजमेंट का फेल्योर है। चीजें कम होती हैं, बारिश होना, सूखा पड़ना, ये हमारे देश का एक नेचुरल प्रोसेस ऐसा है कि हर साल कुछ ना कुछ होता रहता है, लेकिन इन्हीं के बीच चीजों को मैनेज करके आगे बढ़ना होता है। जैसा अनिरुद्ध जी ने अभी कहा कि प्याज, प्याज को लेकर अगर ये महाराष्ट्र सरकार पर आरोप लगाते हैं और एमपी पर लगाते हैं तो मैं समझता हूं ये एक राजनीतिक बयानबाजी है। एक तो एमपी सरकार, वो महाराष्ट्र सरकार बने अभी जुम्मा जुम्मा एक महीना भी नहीं हुआ और उसके पहले भाजपा की ही सरकार रही है। और ये जो प्याज की समस्या आई है, बारिश को पहले सरकार ने प्याज के दाम बढ़ने पर बारिश को बहुत बड़ा कारण माना था, वो सितंबर का था, अगस्त सितंबर का था।
जी।
और हम आपको बता दें कि दीपावली के बाद से जिस ढंग से प्याज ने उछाल मारी है तो बिल्कुल खरा सच है। इसे एक उदाहरण से समझ लीजिए कि अगर हम आप एक किलो प्याज खरीदते थे जब पंद्रह रुपए, बीस रुपए या दस रुपए मिलती थी, तो एक हफ्ते भी चलाना मुश्किल हो जाता था, इस कदर उसकी खपत होती थी। लेकिन वर्तमान पिछले तीन महीनों में देखिए, एक किलो प्याज खरीद के मध्यम वर्गीय महीने भर का समय काट रहा है। तो आप अंतर देखें, खरीद फरोख्त और मार्केट में कितना बड़ा अंतर आया।
एक बहुत एक बहुत बड़ी खाई है और, और इस खाई को पाटने के लिए जी ठीक है, इस खाई को पाटने के लिए
तो ये जो ये जो अंतर आ जाता है ये मार्केट को डाउन कर देता है। और जहां किसान को 50 पैसे पर केजी पैसे नहीं मिलते हैं और वही चीज जाके भी अब इस वक्त आप आलू का रेट देख लें और आप दो महीने पहले की सीन याद करें जब उन्होंने खुदाई करके आलू खेतों से निकाला था, तो यहीं उत्तर प्रदेश लेकर हर स्टेट में सड़कों पर फेंकी गई थी, किसानों ने रो, रोना रोया कि साहब पचास पैसे नहीं मिले।
ठीक है मनीष जी, ठीक है मनीष गुप्ता जी,
तो ये जो मैनेजमेंट का सिस्टम है वो सरकार के पास बिल्कुल मैं नहीं समझता सक्षम है या उसको कंट्रोल कर पा रही है, उसमें कहीं ना कहीं इनको देखना चाहिए।
आरबीआई की मॉनिटरिंग कमेटी का एक मैंडेट है कि साहब महंगाई दर जो है दो दशमलव छह फीसदी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, मगर यहां तो साहब ये स्थिति है। अब ऐसे में उम्मीद कब तक लगाए जनता के साथ कुछ बेहतर होने जा रहा है आपकी निगाह से?
मैं समझता हूं अगले तीन से छह महीने बड़े महत्वपूर्ण होंगे सरकार के लिए, और सरकार को इस पर जिस तरह अगर बजट में कोई बड़ा छूट मिलती है और बजट में बैंकिंग सेक्टर में कुछ ऐसी नई पेशकश होती है जिनसे कि Economy को बूस्ट मिले, तो संभवतः बड़े उसके रिजल्ट आएंगे। तो ऐसे में अगला बड़ा कदम जो सरकार लेगी वो बजट के माध्यम से लेगी। बजट में, बजट में इनडायरेक्ट टैक्स यानी जीएसटी पे कुछ हो सकता है, बजट में इनकम टैक्स पे कुछ हो सकता है, बजट में छोटे और लघु उद्योगों के लिए कोई बड़ी घोषणा हो सकती है, बजट में जीएसटी की लिमिट और घटाई जा सकती है। देखिए, जीएसटी की लिमिट घटाना भी अपने आप में एक बड़ा करेक्टिव एक्शन है, क्योंकि जीएसटी की लिमिट जैसे ही घटती है छोटे लोग भी जीएसटी के कवरेज में आ जाते हैं, जिससे कि वो जीएसटी के इनपुट का लाभ उठाने लगते हैं। तो ऐसे कई कई सेक्टर एक्शंस हैं जो सिर्फ और सिर्फ बजट में आएंगे। तो अगला इंतजार हमें बजट का रहेगा।
चलिए चलिए और इंतजार करते हैं बहुत माफी के साथ, चूंकि वक्त बिल्कुल यहां पर खत्म हो रहा।
बजट आने के बाद दोबारा इस पर चर्चा हो।
आप सभी मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आखिरी कमेंट के लिए मैं आप लोगों की तरफ आ नहीं सका। अनिरुद्ध सिंह जी, मनोज तिवारी जी, अनिल मिश्रा जी, नावेद अयाज जी और मनीष गुप्ता जी, आप लोगों ने वक्त निकाला। सवाल इसी बात का है कि जिन मुद्दों को लेकर के पार्टियां सरकार में आती हैं, मगर लाख कोशिशों के बावजूद जब नतीजे नहीं आते हैं, जब डिलीवरी नहीं होती है, तो फिर जनता से लेकर के आम आदमी सवाल तो करेंगे और ऐसे में विपक्षी पार्टियां उनके पास में तो एक हथियार सा आ जाता है। मगर इन तमाम चीजों से परे हट करके आम लोगों की जिंदगियों में आसानी कब तक आएगी, बहरहाल इंतजार करते हैं, कुछ अच्छा होगा इसी उम्मीद के साथ में चर्चा पर यही विराम लगाते हैं। आप देखते रहिए R9 TV.
काम करने में सरकार बिल्कुल फेल हो गई।
महंगाई है कि वो डायन की तरह हर रोज बढ़ती जा रही है।